तो हम लोग अब आगे पढ़ते हैं, है ना। पिछले क्लास में मैं ज़्यादा पढ़ाया नहीं था, बस ये बताया था कि electrostatics होता क्या है, डिफाइन किया था और चार्ज के बारे में कुछ बेसिक Properties पढ़ाया था, है ना। आज हम लोग चार्ज को कंप्लीट कर लेंगे और फिर फोर्स से शुरुआत करेंगे, ठीक है ना। तो आज हम लोग चार्ज के बारे में क्या-क्या चीज़ पढ़ेंगे, तो चार्ज के बारे में हम लोग आज फोर चीजें हम लोग चार्ज के बारे में चार चीजें हम लोग पढ़ने वाले हैं। सबसे पहला बारे में क्या चीज पढ़ने वाले हैं चार्ज के बारे में, तो सबसे पहला टर्म पढ़ने वाले हैं क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, ठीक है। दूसरा चीज क्या पढ़ने वाले हैं, दूसरा पढ़ने वाले हैं conservationofcharge, ठीक है। फिर तीसरा क्या पढ़ने वाले हैं हम लोग, chargingmethods पढ़ने वाले हैं। मतलब हम किसी बॉडी को चार्ज कितने तरीके से कर सकते हैं। कोई बॉडी आप नेचुरली चार्ज नहीं होता है ना, चार्ज किया जाता है उसको, उस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा या फिर निगेटिव चार्ज आएगा, है ना। तो चार्जिंग कैसे करेंगे, तो मेथड्स है, तीन मेथड्स हैं, है ना। सबसे पहला फ्रिक्शन का है, फ्रिक्शनल मेथड है, फ्रिक्शन है। फिर दूसरा कंडक्शन है, वो हीट वाला कंडक्शन नहीं। और तीसरा जो है इंडक्शन है, ठीक है ना। तो तीन हम लोग chargingmethods पढ़ेंगे। और उसके बाद चौथा चीज जो हम लोग पढ़ेंगे आज के टॉपिक में, वो पढ़ेंगे हम लोग क्या, तो सब लास्ट में पढ़ेंगे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज, यानी किसी बॉडी में, किसी ऑब्जेक्ट में, किसी सब्सटेंस में चार्ज कितने तरीके से मतलब कि एग्जिस्ट कर सकता है, डिस्ट्रीब्यूट हो सकता है, ठीक है ना। तो इसमें जो है <clears throat> सबसे पहले दो आएगा, एक तो डिस्क्रीट और दूसरा कंटिन्यूअस। अगर मैं बात करूं तो ये चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन उसी तरीके से होगा जैसे मास का डिस्ट्रीब्यूशन होता है ना। तो हम लोग centre of mass, moment of inertia, rotation पढ़े हैं ना कि नहीं पढ़े हैं? तो वहां पे हम लोग चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं पढ़े थे, लेकिन मास का डिस्ट्रीब्यूशन पढ़े थे। तो वैसा ही कुछ यहाँ पे भी चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन होगा, ठीक है ना। तो पहला तो डिस्क्रीट है ना, डिस्क्रीट होगा, डिस्क्रीट चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, और दूसरा कंटिन्यूअस। और कंटिन्यूअस की अगर बात करें, कंटिन्यूअस में कितना तरीके हो सकते हैं, तीन हो सकता है। पहला कौन सा, लीनियर, दूसरा सरफेस या फिर एरियल, सही बोल रहे हो, एरियल डिस्ट्रीब्यूशन, और तीसरा वॉल्यूमेट्रिक वाला डिस्ट्रीब्यूशन।
ये तो आज का जो है यही चार चीज हम लोग कवर करने वाले हैं, और ये चार चीज फंडामेंटल हैं। तो होता क्या है गलती कि लोग अधिकतर स्टूडेंट्स क्या सोचते हैं, ये एक थ्योरेटिकल पार्ट है और इसको हम लोग याद कर लेते हैं, इसको समझ लेते हैं, ठीक है ना, एज ए थ्योरी, और आगे बढ़ जाते हैं। लेकिन उनको ये पता नहीं कि ये जा, आगे जा करके Numericals में या आगे जब टॉपिक वास्ट होता जाएगा, यही कॉन्सेप्ट बहुत सरदर्द बन जाता है लोगों को और कंफ्यूजन क्रिएट करता है। सरदर्द कहने का मतलब क्या, छोटा छोटा गलती करवाएगा तुमसे, और जिससे तुम्हारा बड़ा बड़ा कॉन्सेप्ट या बड़ा बड़ा Numericals गलत हो जाएगा, समझ में नहीं आएगा, अलग तरीके से इंटरप्रेट कर लोगे। तो इंटरप्रिटेशन ऑफ कॉन्सेप्ट है एक्चुअली में ये चार टॉपिक्स। तो आज का हम लोग का पूरा जो लेक्चर है इसी चार टॉपिक्स पे डिवोटेड है, ठीक है। तो सबसे पहला टॉपिक क्या है, क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, है ना। तो हम लोग शुरू करते हैं। तो फर्स्ट टॉपिक आपका है क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज। अच्छा एक चीज बताओ, कल हम लोग पढ़े थे कि चार्ज जो होता है ना, नेट चार्ज, वो इंटीग्रल मल्टीपल होता है। किसका इंटीग्रल मल्टीपल होता है बताओ? ई का, है ना। हम लोग पढ़े थे ना कि चार्ज जो होता है सर, यानी नेट चार्ज जो होता है सर, नेट चार्ज वो इंटीग्रल मल्टीपल किसका होता है? fundamental units का। fundamental units क्या है? ई। fundamental units क्या है? ई। और ये हमेशा क्या लिखते थे बताओ तो? इंटीजर होता था, नहीं, यानी कि यही इंटीग्रल मल्टीपल है। एन क्या है बउआ? इंटीग्रल मल्टीपल है, ठीक है ना। यही है क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, यानी कि जब भी किसी बॉडी में जो नेट चार्ज होगा वो नेट चार्ज इस ई का कैसा मल्टीपल होगा? कैसा मल्टीपल होगा बताओ? इंटीग्रल मल्टीपल होगा, ठीक है ना। यहां तक तो सबको आसानी से समझ में आता है कि कोई टेंशन ही नहीं है, तो सर आप पढ़ा चुके हैं फिर आप क्यों समझा रहे हो? लेकिन नहीं, मैं समझा रहा हूं तो कुछ तो सोच करके समझा रहा हूं, है ना। तो देखते हैं क्या है तरीका इसको समझने का, है ना। चलो वन बाय वन हम लोग देखते हैं। अब देखो दिक्कत कहां पे आएगा बच्चा लोग, कि मान ले कि कोई ऑब्जेक्ट है, ये तुम्हारे पास एक ऑब्जेक्ट है, है ना, ये तुम्हारे पास एक ऑब्जेक्ट है, और इस ऑब्जेक्ट में मैं बोलूं कि N1 जो है वो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। समझ रहे हो बात को मैं क्या बोल रहा हूं? N1 क्या है? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, और N2 क्या है बालक?
नंबर ऑफ, या मैं बोल रहा हूं एन वन जो नंबर ऑफ प्रोटॉन ले लेता हूं, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स ले लेता हूं और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ले लेता हूं। एन टू को क्या लेता हूं? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स लेता हूं। अब तुमको मैं क्या बताया था कि चार्ज ऑन प्रोटॉन कितना होता है? चार्ज ऑन प्रोटॉन याद है तुम लोगों को? प्लस ई होता है, वेरी गुड। और चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन कितना होता है? चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन्स कितना होता है? माइनस ई, है ना। तो नेट चार्ज कैसे लिखता था बालक? नेट चार्ज किसके कारण होता है? अब तुमको पता है ना कि किसी भी एटम का दुनिया में तीन ही फंडामेंटल पार्टिकल्स है। क्या है तो बत्तीस चौंतीस के ज्यादा है, लेकिन मेन रूप से पढ़ते कितने के बारे में है? तीन। कौन कौन सा? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और, लेकिन उन तीनों में से चार्ज किसके किसके पास है? इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के बारे में, है ना। बाकी और भी पार्टिकल्स हैं, सब पार्टिकल्स, लेकिन तीन ही मेन रूप से हम लोग कंसीडर करते हैं, है ना। जिसमें से चार्ज वाला कौन कौन सा है? प्रोटॉन और, तो जब भी किसी भी ऑब्जेक्ट में चार्ज होगा तो दो ही पार्टिकल के कारण होगा, एक इलेक्ट्रॉन के कारण होगा, दूसरा प्रोटॉन के कारण होगा। तो अगर मैं नेट चार्ज बोल रहा हूं तो नेट चार्ज अगर मैं बोलूं तुमको कि सर नेट चार्ज कितना है क्यू, क्यू, क्यू नेट की, तो बोलेगा सर ये तो बहुत आसान है, लिख दीजिए सर एन वन आई टू में प्लस ई, हाँ या ना बोलो, N one into plus E, यानी कि चार्ज किसके कारण? प्रोटॉन के कारण। और कै गो प्रोटॉन है? एन वन, अब प्लस में सर और जोड़ दीजिए एन टू, अब गुना में कितना? प्लस ई की माइनस ई? माइनस ई नहीं। अब क्या होगा गलती, बोलेगा सर प्रोटॉन का भी चार्ज और न्यूट्रॉन का भी चार्ज जोड़ दीजिए दोनों का, तो नेट चार्ज दोनों का जोड़ करके निकल गया। लेकिन गलती क्या है, यहाँ पे माइनस लगाना जरूरी है, है ना। तो अगर मैं दोनों में कॉमन ले लेता हूं तो क्या आ जाएगा बताओ मेरे को, N one minus I N two into कितना, यही ना क्यू नेट, बोलो। यही मेरा समझाने का मतलब था। यहां से तो बहुत बच्चे को समझ में आ जाता है, लेकिन गड़बड़ यहां पे करता है। अगर, अगर तुमको बोलूं इफ एन वन बराबर हो जाए किसके, यानी कि किसी भी सब्सटेंस में नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या हो जाए, इक्वल हो जाए, तो अगर इक्वल हो जाएगा तो क्यू नेट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, हो जाएगा ना जीरो, नहीं हो जाएगा जीरो। उस बॉडी में नेट चार्ज कितना है, जीरो है। इसका मतलब कि नेट चार्ज जब भी होगा किसी बॉडी में तो पक्का इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन का नंबर क्या होगा, सेम की डिफरेंट, बोलो सेम। अब, अब यहां पे तुम बोलेगा सर अगर एन वन ज्यादा है सर किससे, एन टू से, तो कौन ज्यादा है बताओ, प्रोटॉन की न्यूट्रॉन, सॉरी इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन ज्यादा है ना, तो प्लस चार्ज है कि माइनस चार्ज है, कौन सा चार्ज है, तो पॉजिटिव चार्ज है। तो इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन रिच है कि इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, बोलो, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है ना, कल बताए थे ना, ये क्या है? इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, वेरी गुड। और अब आगे बताइए, अगर मैं बोलूं कि सर इफ एन टू बड़ा है एन वन से, तब बताइए तो कैसा चार्ज है बॉडी पे? बॉडी निगेटिवली चार्ज है कि पॉजिटिवली चार्ज है? अब इलेक्ट्रॉन रिच है कि इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है? तो ये कैसा है? इलेक्ट्रॉन रिच है। ये है क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज कि जब भी नेट चार्ज किसी बॉडी पे जब हम निकालेंगे तो नेट चार्ज इलेक्ट्रॉन के कारण और प्लस प्रोटॉन दोनों के कारण निकल के आएगा, नहीं लेकिन दोनों में से प्लस और माइनस हो जाएगा, नहीं माइनस हो जाएगा जनरली, है ना। तो भाई अब जो ज्यादा होगा उसके कारण चार्ज होगा। अगर प्रोटॉन ज्यादा है तो बॉडी में चार्ज प्रोटॉन के कारण है, और अगर इलेक्ट्रॉन ज्यादा है तो बॉडी में चार्ज इलेक्ट्रॉन के कारण है। समझ में आ रहा है बात को कि नहीं आ रहा है? क्लियर है? और अगर दोनों इक्वल है तो, अरे तो ऐसा कोई सोचेगा ना सर इलेक्ट्रॉन का भी चार्ज है प्रोटॉन का भी चार्ज है, तो टोटल चार्ज तो सर ज्यादा हो गया ना, डबल हो गया ना। लेकिन नहीं, एक प्लस है दूसरा, मैं बार बार बोल रहा हूं it is not about quantity, it is about nature. कल पढ़ाया था ना, ये किसकी बात हो रही है? नेचर की बात हो रही है, नहीं नेचर की चर्चा कर रहे हैं हम लोग। ओके, तो उतार लो फटाफट ये क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, उतार लिया, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए अभी क्या हो रहा है कि लगभग 1964 और उन अड़सठ के पास है ना, मान और जियांग दो ऐसा था कि मतलब रिसेंटली हम बोल सकते हैं, है ना, चार्ज है ना, या ऐसा बोल फ्रैक्शनल चार्ज है ना, इज ऑल्सो एग्जिस्ट, लेकिन एग्जिस्ट कैसा करता है? इन कंबाइंड फॉर्म में करता है, कंबाइंड फॉर्म है ना, कॉल्ड क्वार्क। क्वार्क एक ऐसा है जो कि फ्रैक्शनल चार्ज है, लेकिन तुम लोग बोलेगा सर अगर फ्रैक्शनल चार्ज आ ही गया, ये फ्रैक्शनल चार्ज किसका है पता है? किसका है फ्रैक्शनल चार्ज? बताओ किसका है फ्रैक्शनल चार्ज? इलेक्ट्रॉन्स का ही है, है ना। तो जब फ्रैक्शनल चार्ज आ ही गया तो हम लोग फिर इंटीग्रल क्यों पढ़ रहे हैं? इंटीग्रल तो नहीं पढ़ना चाहिए ना। उसका कारण क्या है पता है? अभी तक ये प्रूफ नहीं हुआ है कि क्वार्क जो है, है ना, do not exist in independent और आइसोलेटेड स्टेट, यानी कोई क्वार्क को अकेला नहीं रख सकता। जब भी रहेगा क्या चीज में रहेगा? ये कंबाइन में रहेगा। तो जब तक इंडिविजुअल नहीं निकाल सकते तब तक हम नहीं बता सकते कि फ्रैक्शनल होता है, है ना। ये कंबाइन होकर फिर से क्या बन जाता है? ये कंबाइन होकर फिर से क्या बन जाता है, है ना। ये जो क्वार्क जो एग्जिस्ट करता है ना, क्वार्क क्यू यू है ना, ये एग्जिस्ट करता है एज हाइड्रोन। जैसे तुम लोग इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, वैसे ही क्वार्क किस तरह से एग्जिस्ट करता है? हाइड्रोन में, ठीक है ना। और ब्रियोन, B R Y O N है ना, ब्रियोन्स। अब ब्रियोन्स में मेनली क्या क्या होता है? प्रोटॉन होता है, और दूसरा कौन सा होता है बताओ यार? न्यूट्रॉन होता है। हालांकि ये मैं सिर्फ समझा रहा हूं, इससे वो आता होता कुछ नहीं है, है ना। तो हाइड्रोन के रूप में ये एग्जिस्ट होता है कौन? क्वार्क, जो कंबाइंड फॉर्म में रहता है। जैसे तुम्हारे पास मान लो ब्रियोन, ब्रियोन में कौची कौची होता है? प्रोटॉन और, जैसे मान लो तुम्हारे पास एक प्रोटॉन है, ये, ये मान लो तुम्हारे पास क्या है बताओ मेरे को तुम, प्रोटॉन है ये। अब प्रोटॉन में पता है क्या रहेगा? हैं? प्रोटॉन में रहेगा दो गो अप क्वार्क रहेगा और एगो डाउन क्वार्क रहेगा। फिर से सुनो, दो गो कौन सा क्वार्क रहेगा? अप क्वार्क, यानी कि यू, यू और डी मिलके बन जाएगा प्रोटॉन। अब बोलेगा सर ये क्या है, यू क्या है बताओ मेरे को तुम लोग, यहां पे लिख देता हूं मैं, यू क्या है? अप क्वार्क, और डी क्या है? Down quark. अरे ये सब कहानी है, जानते हैं छह गो स्टेट इसका एग्जिस्ट करता है, छह तरीके से, up down top bottom right left, ऐसा करके, है ना, छह तरीके से एग्जिस्ट करता है क्वार्क। तो अभी फिलहाल दो के लिए आप समझिए, सिर्फ जानकारी मैं दे रहा हूं, है ना। तो अप क्वार्क, और अप क्वार्क के पास जो है charge plus two by three या माइनस टू बाई थ्री है, इसके पास plus minus one by three होता है। ई, ई भी लिख देता हूं, फिर से ध्यान रखेंगे, क्वार्क के पास फ्रैक्शनल चार्ज, किसका फ्रैक्शनल चार्ज है? इलेक्ट्रॉन का। तो अप क्वार्क के पास प्लस माइनस टू बटा तीन ई, यानी दो तिहाई, और डाउन क्वार्क के पास प्लस माइनस एक बटा तीन ई, वन बाई थर्ड ई। समझ रहे बात को? अब देखो प्रोटॉन किस किस चीज मिल से मिल करके बनता है बताओ?
दो अप क्वार्क और एक डाउन क्वार्क, है ना। अब अप क्वार्क को देखो तो कितना है, तो मान लो लेते हैं प्लस टू बाई थ्री, और फिर प्लस टू बाई थ्री, और minus one by three, LCM लो तीन ना, अब दो प्लस दो कितना, चार माइनस एक कितना, तीन, तो तीन बटा तीन कितना हो गया, ई आ गया ना। अरे बोलो यार, अरे ई आया ना, two by three E plus two by three E minus one by three E, तो ई बचा कि नहीं बचा। अब प्रोटॉन का चार्ज कितना होता है, प्लस ई की माइनस ई, प्लस ई की माइनस ई, प्लस ई। ये प्लस में आया कि माइनस में आया है, आया है ना, बात समझा। यही हो गया आपका प्रोटॉन प्लस ई। और अगर न्यूट्रॉन की बात करूं तो न्यूट्रॉन में क्या रहेगा, दो गो डाउन और एक गो अप रहेगा, ठीक है ना, दो डाउन और एक अप, है ना, कहीं जगह नहीं है लेकिन मैं यहां लिखता हूं। अगर मैं न्यूट्रॉन की बात करूं, ये देखो न्यूट्रॉन है, न्यूट्रॉन में एक अप रहेगा और दो गो क्या रहेगा, डाउन रहेगा, यानी कि यू डी और डी। देख लो ध्यान से, यू अभी बोले थे प्लस कितना, टू बाई थ्री, और डी वाला में माइनस वन बाई थ्री ई, और फिर minus one by three E, LCM कितना तीन, तो टू ई माइनस ई और माइनस ई कितना आया, two E minus two E और बटा में थ्री कितना, कितना आया बताओ, जीरो आया ना। न्यूट्रॉन के पास कितना चार्ज होता है, होता है ना जीरो, यही हमारा न्यूट्रल हो गया ये। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है तुमको जानने की जरूरत है, नहीं भी जानेगा तो कोई दिक्कत नहीं है ना। मान एंड जुआंग दो साइंटिस्ट था उन्नीस सौ चौंसठ के आसपास, है ना, मान और जुआंग दो साइंटिस्ट ये प्रपोज किया था लगभग उन्नीस सौ चौंसठ में, शायद उन्नीस सौ चौंसठ या उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ चौंसठ ही होगा। अभी इसमें बहुत सारा कहानी है, उतना डिटेल्स जान करके क्या करोगे। इसका छह गो स्टेट एग्जिस्ट करता है, फिर हैड्रोन, ब्रियोन, फिर अलग-अलग चले जा-, जाएंगे तो मेसॉन, पायोन, फिर उतना जानकारी चाहिए नहीं हम आप लोगों को, ठीक है। तो ये अभी तक फिलहाल हम लोग कंप्लीट कर लिए हैं क्वांटाइजेशन। तो आपको फ्रैक्शन में पढ़ना है कि क्वांटाइज में पढ़ना है बताइए? आपको इंटीग्रल मल्टीपल देखना है ना कि फ्रैक्शन देखना है? इंटीग्रल, बस ये जानकारी के लिए बता दिए हैं, है ना, इसका जरूरत है नहीं। ओके चलिए दोस्त, तो आगे बढ़े। Conservationofcharge, conservationofcharge। चल देख, बोलता क्या है कि for an isolated system net charge क्या होता है बताओ तो?
Net charge of system is all, है ना, net charge of system is always conserve. Net charge of conserve हमेशा कंजर्व होता है, यानी क्यू नेट जो होगा वो हमेशा कितना होगा बउआ बताओ? क्यू नेट की वैल्यू हमेशा कितना होगा सिस्टम का? तो आपको पता है ना जो यूनिवर्स है मेरा, ये यूनिवर्स जो है बच्चा, ये भी कैसा सिस्टम है? थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ाया था ना यूनिवर्स, नहीं पढ़ाए हैं? सिस्टम और सराउंडिंग को मिला करके क्या बोला जाता है, नहीं बताए हैं? और यूनिवर्स को कैसा सिस्टम माना गया है? आइसोलेटेड सिस्टम माना गया है ना। तो यूनिवर्स का भी नेट चार्ज क्या होगा हमेशा? तो क्यू नेट यूनिवर्स का कितना होगा जल्दी बताओ? क्यू नेट फॉर यूनिवर्स कितना होगा जी? यूनिवर्स का कांस्टेंट होगा। लेकिन, लेकिन समझना है ध्यान से, इंपॉर्टेंट क्या है बालक, ये तो मैं पढ़ा दिया हूं, तो फिर मैं दोबारा क्यों पढ़ा रहा हूं? मैं दोबारा इसलिए पढ़ा रहा हूं कि चार्ज पार्टिकल्स may be created और destroyed, destroyed, but net charge is always constant. सुनना ध्यान से, सुनना ध्यान से, हम क्या बोल रहे हैं। नेट चार्ज जो है किसी भी बॉडी के, वो किसके किसके कारण है? किसी बॉडी के पास जो नेट चार्ज वो किसके किसके कारण है? इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के पास चार कारण है ना। तो मैं क्या बोल रहा हूं कि चार्ज पार्टिकल्स, चार्ज पार्टिकल्स कहने का मतलब इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन, वो बन सकता है या वो डिस्ट्रॉय हो सकता है, लेकिन दोनों का कॉम्बिनेशन जो टोटल चार्ज है वो हमेशा क्या रहेगा? कंबाइंड चार्ज हमेशा क्या रहेगा? जैसे कि हम लोग पढ़ेंगे ट्वेल्थ में ही आगे, जब मॉडर्न Physics शुरू करेंगे ना न्यूक्लियस, तो वहां पे तुम लोग बीटा डीके पढ़ोगे। क्या पढ़ोगे? Beta decay. अब बीटा डीके में क्या देखोगे कि जब हम न्यूट्रॉन को बम्बार्ड कराते हैं तो न्यूट्रॉन टूट जाता है। क्या क्या चीज में टूटता है बताओ तो? न्यूट्रॉन क्या क्या चीज में टूटता है? देखो तो सबसे पहले, पहले क्या था हमारे पास पार्टिकल, fundamental पार्टिकल पहले क्या था? न्यूट्रॉन था। और नेट चार्ज कितना था न्यूट्रॉन पे? जीरो। अब ये बम्बार्ड होकर टूट गया, कौन कौन पार्टिकल में? नया पार्टिकल बना कि नहीं बना? बोलो बालक लोग, नया पार्टिकल बना कि नहीं बना?
तो न्यूट्रॉन खत्म हो गया, डिस्ट्रॉय हो गया, और प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन क्या हो गया, बन गया। नहीं, प्रोटॉन के पास कितना चार्ज, प्लस ई, इलेक्ट्रॉन के पास कितना चार्ज, माइनस ई, और दोनों मिलकर कितना, दोनों मिलकर कितना? अभी भी एक न्यूट्रॉन टूट करके एगो प्रोटॉन एगो इलेक्ट्रॉन बना है, लेकिन नेट चार्ज अभी भी कितना है, जीरो है ना। तो हम कंजर्वेशन किसका कर रहे हैं, चार्ज का कि चार्ज पार्टिकल्स का? बोलो, चार्ज का या चार्ज पार्टिकल्स का? चार्ज का। क्या चार्ज पार्टिकल कंजर्व हो सकता है? नहीं। चार्ज पार्टिकल बन सकता है, चार्ज पार्टिकल डिस्ट्रॉय, लेकिन क्या चीज कंजर्व रहेगा? Total charge. क्या कंजर्व रहेगा? Total charge. पता है ना, क्लियर है? कोई दिक्कत क्या नहीं ना? हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चार्ज कंजर्व होता है, ना कि चार्ज पार्टिकल कंजर्व हो सकता है, ठीक है ना। और नेट चार्ज मैं पढ़ाई दिया हूं। नेट चार्ज क्या होता है बालक? क्यू नेट क्या होता है? N one into E minus N two into, यानी N one minus N two I into में ई, बताए थे ना। तो ये दोनों बन सकता है, खत्म हो सकता है, लेकिन दोनों का कंबाइन हमेशा क्या रहेगा? अगर एक बढ़ेगा तो दूसरा घटेगा, है ना। इस तरह से बढ़े, बढ़ेगा घटेगा कि नेट चार्ज क्या रहेगा हमेशा, जीरो, इक्वल ना, कांस्टेंट ना। अगर शुरू में जीरो तो बाद में भी जीरो, अगर शुरू में पॉजिटिव तो बाद में भी, शुरू में नेगेटिव तो बाद में भी नहीं। ये तो हम नहीं बोल रहे जीरो रहेगा, ऐसा बोल रहे हैं क्या जीरो? जीरो कब पॉसिबल है? जब दोनों दोनों क्या हो, इक्वल हो जाए। जब दोनों दोनों क्या हो जाए, इक्वल हो जाए ना। तो हम लोग कंजर्वेशन किसका कर रहे हैं, चार्ज का कि चार्ज पार्टिकल का? याद रहेगा ना। It is the conservation of charge, net charge, not charge particles. Clear है? क्लियर है ना? उतार लो फटाफट, उतारो तो। जैसे देखो तो बउआ, मान ले कि ये तुम्हारा कोई ऑब्जेक्ट है। ऑब्जेक्ट पहले से क्या है बताओ तो मेरे को। देखो क्या है पहले से ऑब्जेक्ट <coughs> क्या है? अब यहां से तुमने क्या किया, एन इलेक्ट्रॉन रिमूव कर दिया। सब समझिएगा ध्यान से। कई गो इलेक्ट्रॉन रिमूव कर दिया, एन को इलेक्ट्रॉन रिमूव कर दिया। तो इस, इस, ये चार्ज हो गया कि न्यूट्रल रहा? कैसा चार्ज हो गया, पॉजिटिवली चार्ज हो गया कि निगेटिवली चार्ज हो गया? कैसा? पॉजिटिव। यानी अब ये, ये बॉडी कैसा है, पॉजिटिवली चार्ज्ड है। अब मैं तुमसे जो पूछ रहा हूं, इस पे कितना चार्ज आया है, तो क्यू डैश की वैल्यू कितना लिखेगा, कितना लिखेगा? एन इंटू ई लिखोगे ना? अरे भाई लिखोगे ना सर, इसके पास पॉजिटिव चार्ज होगा, कितना होगा पॉजिटिव चार्ज? हाँ, तो यानी कि क्यू डैश की वैल्यू क्या है, पॉजिटिव कि निगेटिव?
अरे पॉजिटिव कि निगेटिव बोलो यार। आइए क्यू निकाले, क्यू बराबर कितना हो गया? एन ई। ई कैसा है? निगेटिव। और क्यू प्लस क्यू डैश की वैल्यू कितनी होनी चाहिए? तभी तो फिर से न्यूट्रल हो जाएगा। नहीं समझ में आया। यहां से इलेक्ट्रॉन निकाले, कई गो इलेक्ट्रॉन निकाले तो कितना चार्ज निकला? माइनस एन ई निकला। कितना चार्ज निकला इससे? माइनस एन ई निकला। तो इस पे आया कितना? प्लस एन ई आया, है ना। इससे निकला कितना बउआ? माइनस एन ई, और आया कितना इस पे? प्लस एन ई आया। नहीं तो मान लिया क्यू है और ये क्यू डैश है, लेकिन जैसे ही दोनों फिर से मिला देंगे तो टोटल चार्ज कितना होना चाहिए? न्यूट्रल। तो टोटल चार्ज कितना होना चाहिए? तो टोटल चार्ज फिर से कितना आएगा? आएगा ना, क्योंकि चार्ज क्या होता है? कंजर्व होता है। चार्ज क्या होता है? कंजर्व है। फिर से ध्यान से सुनिए, टोटल चार्ज कंजर्व है कि पार्टिकल्स कंजर्व है? चार्ज कंजर्व है। पार्टिकल्स कंजर्व होता है? पार्टिकल क्या हो सकता है? डिस्ट्रॉय हो सकता है ना, क्रिएट हो सकता है ना। तो पार्टिकल्स का क्रिएशन कर सकते हैं, पार्टिकल का डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, लेकिन नेट चार्ज को क्रिएट या डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए उतार लीजिए, फटाफट उतारिए। हो गया? आए? अच्छा चलो देखो इधर, एक मान लो कि क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है जो ध्यान से सुनना। मान लो एक मेटल प्लेट है, बोल रहा है कि इससे 10 के पावर 19 इलेक्ट्रॉन रिमूव कर दिए। 10 के पावर 19 इलेक्ट्रॉन क्या कर दिए? रिमूव कर दिए। तो चार्ज कितना है मेटल प्लेट पे? Then find charge on, then charge on metal plate कितना है बताओ? चार्ज ऑन मेटल प्लेट बता सकता है कोई? चार्ज ऑन मेटल प्लेट कितना है मेटल प्लेट पे चार्ज? तो कुछ नहीं, क्यू डैश की वैल्यू लिखेंगे, कितना लिखेंगे बताओ? प्लस में रहेगा कि माइनस में रहेगा? प्लेट पर प्लस चार्ज कि माइनस चार्ज? प्लस ना, क्योंकि इलेक्ट्रॉन क्या किए हैं? निकाले हैं। तो बताओ कितना, कै गो इलेक्ट्रॉन? एन, एन के वैल्यू कितना, कै गो इलेक्ट्रॉन? 10 के पावर 19, अब गुना में ई का वैल्यू माइनस नाइनटीन कुलम ना, तो माइनस ये खत्म ना, कै गो आया, कितना आया प्लस में। तो अब इस मेटल के पास कितना चार्ज है, कितना कुलम है? प्लस वन पॉइंट सिक्स कुलम है कि नहीं है? तो इस मेटल प्लेट पे जिससे हमने 10 के पावर 19 इलेक्ट्रॉन निकाला, अब उस मेटल के पास प्लस चार्ज आया, कितना आया प्लस चार्ज? तो प्लस वन पॉइंट सिक्स आया। क्लियर है? कोई दिक्कत नहीं? चलिए यही तो हमें करना है ना भाई, बेसिक बेसिक चीजें करते जाना है, फिर आगे क्वेश्चंस करते चले जाएंगे। हाँ चलिए देखिए तो इसको, तो चलिए देखिए इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन क्या है कि a copper sphere of mass 2 gram contains about 2 into ten to the power 22 atoms and the charge on nucleus of each atom is 29 E, है ना। अब ये बताओ मेरे को, ये कॉपर है तुम्हारे पास, कॉपर का एटम दिया है कि आयन दिया है? एटम दिया है, तो टोटल चार्ज अभी पहले इसका कितना रहेगा? जीरो रहेगा कि प्लस रहेगा कि माइनस रहेगा? बोलो यार। अरे नेट चार्ज कितना होगा इस पे? जीरो होगा ना, एटम है ना। तो बताइए मेरे को आप कि कितना एटम है, नंबर ऑफ एटम बताइए, नंबर ऑफ एटम बताइए, नंबर ऑफ एटम बताइए। 22 एटम है। और nucleus of one atom, nucleus की बात कर रहा हूं, न्यूक्लियस ऑफ वन एटम कितना चार्ज है? हैज कितना चार्ज बताओ? 29 इंटू ई है ना जी। न्यूक्लियस में क्या होता है, प्रोटॉन की न्यूट्रॉन, सॉरी प्रोटॉन की इलेक्ट्रॉन। तो नंबर ऑफ प्रोटॉन कितना हो गया? नंबर ऑफ प्रोटॉन बताओ, हाँ जी बताओ, नंबर ऑफ प्रोटॉन कितना हो गया? तो भाई एक एटम में कै गो प्रोटॉन, कै गो प्रोटॉन? एक एटम ऑफ कॉपर में कितना प्रोटॉन? 29 ई, और कै गो एटम है? तो टोटल नंबर ऑफ प्रोटॉन कितना हो जाएगा? नंबर ऑफ एटम गुना एक प्रोटॉन, तो कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा? Two into ten to the power twenty two, सही है ना? अच्छा, और गुने बोलो 29 ई, सही है ना? कितना आया बताओ? हाँ इतना हो गया। तो 29 हमें चार्ज से मतलब नहीं है, ई को हम हटा देते हैं, है ना? ई को हम क्या करते हैं, हटा देते हैं, क्योंकि हमें चार्ज नहीं लेना, हमें क्या लेना है, नंबर ऑफ प्रोटॉन या नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन निकालना है। तो कई को चार्ज होता है 29 ई, ई क्या है, एक प्रोटॉन का चार्ज है, तो इसका मतलब प्रोटॉन कै गो है? अरे प्रोटॉन कै गो है, 29 है, है ना? तो इतना हो गया, तो कितना आया बताओ? दो गुने दस के पावर बाईस गुने 29 आ गया। ये क्या निकला, नंबर ऑफ प्रोटॉन निकला। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना हो गया, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना हो गया बताओ? 29 गुने दो कर दो ना यार, और 10 के पावर, 10 के पावर 22। क्लियर है यहां तक, कोई दिक्कत? ये क्या निकला मेरे को, टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स किसके ऊपर? अब क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि देखो यहां पे, what fraction of electrons must be removed, इससे कितना फ्रैक्शन इलेक्ट्रॉन क्या कर लें, रिमूव कर लें, ताकि इसके ऊपर चार्ज आ जाए। अभी इसके, इसके ऊपर कितना चार्ज है और कितना चार्ज आ जाए, तो जितना इलेक्ट्रॉन निकालेंगे सबके सब चार्ज आएगा, क्योंकि पहले से कोई चार्ज नहीं है। तो बताओ तो क्यू बराबर क्या होता है, Q equal to N क्या है? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन रिमूव्ड। और कितना चार्ज आना चाहिए? तो दो गुने दस के पावर और एन और गुने ई का मान, तो एन की वैल्यू कितनी आ गई? इसको भागा दोगे तो कितना आएगा? तेरह, यही ना? तो कितना आया? दो बटा वन पॉइंट सिक्स गुने तेरह। अब बताओ ये जल्दी से फटाफट, दो को भागा देंगे one point one point six से कितना आएगा? बोलो यार। वन पॉइंट टू फाइव और गुने, सही लिखा हूं, सही लिखा हूं ना? वन पॉइंट टू फाइव गुने दस के पावर तेरह, ये क्या आया बताओ? दो गुने दस के पावर माइनस सिक्स सिक्स बटे one point six into ten minus nineteen, तो ऊपर चला गया प्लस थर्टीन, ठीक है, टू बटे वन पॉइंट सिक्स, तो one point two five into ten to the power thirteen, है ना? क्या इतना इलेक्ट्रॉन्स आया, निकला हुआ इलेक्ट्रॉन्स है। ये नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या है? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या है ये बताओ? रिमूव्ड है। जबकि इस कॉपर के पास था कितना इलेक्ट्रॉन? इस कॉपर के पास था कितना इलेक्ट्रॉन? 58 इंटू, तो फ्रैक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन निकाल सकते हैं। तो फ्रैक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना हो जाएगा? फ्रैक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना हो जाएगा? फ्रैक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना? तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स रिमूव्ड, अब भागम कौन सा है बताओ? टोटल इलेक्ट्रॉन्स, यही ना होता है फ्रैक्शन। फ्रैक्शन कैसे निकाला जाता है कि कितना निकाला और टोटल कितना था, यही ना। तो फ्रैक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स रिमूव्ड यही हो जाएगा। तो बताओ कितना इलेक्ट्रॉन निकाले हम? तो वन पॉइंट टू फाइव गुने दस के पावर तेरह, अब भागा हम कितना देंगे? बाईस। चलिए जी कितना आया बताइए, बताइए जल्दी फटाफट, कितना आया ये? Zero point zero two one five गुने दस के पावर माइनस नौ, आए माइनस नौ। अब यहां दो दशमलव यहां दे कर दो, यहां दो को बढ़ा दो, है ना? अरे माइनस नौ है ना, तो दो को दस दशमलव, ये zero point zero two one five है ना, zero point zero two one five गुने दस के पावर माइनस नाइन, तो दो को इधर कर देते हैं तो कितना आएगा बताओ? टू पॉइंट और दस के पावर माइनस इलेवन, है ना? तो यही हो जाएगा answer, two point one five into ten to the power minus eleven. ये हो गया फ्रैक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स रिमूव्ड।
from copper atom. Please ध्यान रखें सब लोग, क्या ध्यान रखना है कि हमें एटम दिया है कि आयन दिया है कि मॉलिक्यूल्स दिया है। यहां पे क्वेश्चन में क्या दिया था? एटम। एटम न्यूट्रल होता है कि चार्ज होता है? न्यूट्रल। तो शुरू में इसके पास टोटल चार्ज कितना था? जीरो, है ना। तो ये न्यूक्लियस का चार्ज है ये इतना। तो न्यूक्लियस में प्रोटॉन होता है कि न्यूट्रॉन होता है? प्रोटॉन ना। तो कै गो प्रोटॉन है? 29। और चार्ज ऑन प्रोटॉन कितना देगा? 29 इंटू ई, है ना। तो प्लीज जब ई लिखेंगे तो चार्ज निकलेगा, और ई को छोड़ देंगे तो क्या निकलेगा? नंबर ऑफ प्रोटॉन निकलेगा। तो अगर नंबर ऑफ प्रोटॉन एक न्यूक्लियस में 29 है और कई गो न्यूक्लियस उसके पास है, तो जाएगो एटम है, हर एक एटम का एगो न्यूक्लियस होता है, तो कई गो न्यूक्लियस उसके पास है, तो दो गुने दस के पावर बाईस। तो टोटल प्रोटॉन कितना हो गया? तो नंबर ऑफ प्रोटॉन कितना हो गया? तो दो गुने दस के पावर बाईस और गुना कितना? 29। ये कितने क्या निकला? नंबर ऑफ प्रोटॉन। तो जब नंबर ऑफ प्रोटॉन निकल गया तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी निकल जाएगा। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना हो गया, है ना। और इसको चार्ज कितना इस पे देना है, तो इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे? निकालेंगे ना। तो कितना इलेक्ट्रॉन निकालेंगे? एन इंटू ई। एन की वैल्यू कितनी आ गई? इतना इलेक्ट्रॉन निकाल दिए। तो पूछा कि कितना फ्रैक्शन निकाला, फ्रैक्शन निकाला नहीं तो भाई टोटल इलेक्ट्रॉन कितना था? अंठावन गुने दस के पावर बाईस, और निकाला क्या इलेक्ट्रॉन? वन पॉइंट टू फाइव गुने दस के पावर तेरह। तो कितना फ्रैक्शन निकाला? तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन रिमूव भागा टोटल इलेक्ट्रॉन, तो फ्रैक्शन में आया कितना? दो दशमलव एक पांच गुने दस के पावर माइनस इलेवन फ्रैक्शन में आया है ना। इतना फ्रैक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हमने क्या किया जी? रिमूव कर लिया। क्लियर है? उतार लीजिए। और अब हम क्या पढ़ाएंगे बताओ? अब हम लोग लिखेंगे chargingmethods. लिखिए heading, chargingmethods, charging of objects, है ना, मेथड्स ऑफ चार्जिंग। चार्जिंग क्या को मेथड बोले बताओ? तीन। कौन कौन सा? फ्रिक्शन वाला, दूसरा बाय कंडक्शन मेथड, और तीसरा कौन सा बोले? By induction method. बहुत ही आसान है, सबको पढ़ा हुआ है तीनों मेथड। चलो फ्रिक्शन मेथड में देखते हैं। क्या फ्रिक्शन में बोले थे कि जब एक बॉडी को दूसरे बॉडी पे रब करेंगे, घिसेंगे, तो चार्ज का आदान प्रदान होगा कि नहीं होगा? बताए थे ना। यानी कि when one object is rubbed over other object, Then due to transfer of due to transfer of electrons charging takes place. Charging of objects takes place. चलो सब लोग बच्चा लोग बताएगा, याद होगा कि मान ले बउआ लोग ये हमारा सिल्क है और एगो ये ग्लास का रॉड ले ले। सुनो ध्यान से, इधर ये मिटा दूं, इधर इसकी जरूरत नहीं ना है। पहला मेथड पढ़ा रहे हैं, कौन सा मेथड पढ़ा रहे हैं बताओ, कौन सा मेथड पढ़ा रहे हैं? फ्रिक्शन मेथड पढ़ा रहे हैं, ठीक है ना। आराम से एक बार सीख लो, है ना, कभी भी भूलोगे नहीं और क्वेश्चन पे बनने में गलती नहीं होगा। तो सुनो ध्यान से, फ्रिक्शन मेथड में क्या बोल रहे हैं हम कि जब एक ऑब्जेक्ट को दूसर का ऊपर रब करेंगे, घिसेंगे, तो ट्रांसफर होगा। किसका ट्रांसफर होगा? इलेक्ट्रॉन का। बताया था ना क्यों, किधर से किधर जाएगा ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन, किससे किधर जाता है? जिसका इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होता है, ज्यादा होगा तो वो इलेक्ट्रॉन को छोड़ देगा। इलेक्ट्रॉन के प्रति लगाव जिसका कम होगा वही नहीं छोड़ेगा। तो इलेक्ट्रॉन की एफिनिटी क्या होना चाहिए? कम होना चाहिए, नहीं तो देखिए जब इस ग्लास रॉड को आप, ग्लास रॉड को आप रब करेंगे, किसके ऊपर रब कर रहे हैं बताइए? सिल्क पे। सुनिएगा सब लोग ध्यान से। तो ये अभी न्यूट्रल है कि चार्ज्ड है? ये भी जब इसको तुम इसके घिसेगा, रब करेगा, तो पता है क्या होगा? बताओ फटाफट क्या होगा? ये ग्लास का जो रॉड है क्या बन जाएगा? पॉजिटिव चार्ज बन गया, ये बन गया पॉजिटिव चार्ज। आई सिल्क का कपड़ा क्या बन जाएगा? निगेटिव चार्ज बन गया। हुआ क्या बताओ, क्या हुआ? इलेक्ट्रॉन किधर से किधर गया? ग्लास से निकला और किस पे गया? क्लॉथ पे गया ना। ग्लास से निकल करके किस पे गया? क्लॉथ पे गया। तो ये चार्ज हो गया, ये पॉजिटिवली चार्ज हो गया और ये निगेटिवली चार्ज हो गया। उसी तरह से अगर प्लास्टिक का रॉड रहेगा और रब करोगे ऑन सिल्क या वूल जो भी ले लो, ये प्लास्टिक का रॉड है, प्लास्टिक रॉड है, और इसको रब करोगे सिल्क पे, पता है क्या होगा? प्लास्टिक रॉड क्या हो जाएगा? रब्ड कर दिया, क्या हो जाएगा बताओ मेरे को? इस पे कौन सा चार्ज आ जाएगा? निगेटिव आ जाएगा। किसके ऊपर? प्लास्टिक के ऊपर। और सिल्क के ऊपर कौन सा चार्ज आ जाएगा बताओ? पॉजिटिव आ जाएगा। समझ में आ रहा है बात कि नहीं? ग्लास का छड़ रॉड रगड़े किसके ऊपर? सिल्क के ऊपर। तो ग्लास में कौन सा चार्ज? प्लस, और सिल्क पे माइनस। लेकिन जब हम प्लास्टिक का रॉड रगड़े सिल्क के ऊपर, तो प्लास्टिक के पास कौन सा चार्ज? माइनस, और ग्लास के ऊपर प्लस। क्लियर है? तो इसमें क्या इलेक्ट्रॉन ग्लास रॉड से निकल करके सिल्क में गया, और इसमें इलेक्ट्रॉन सिल्क के निकल, सिल्क से निकल करके प्लास्टिक रॉड में गया। समझ में आ रहा है बात को? तो रब किए, तो रब ने का, रब करने का मतलब फ्रिक्शन होना नहीं। तो जब इस तरह से जब एक, जब हम लोग हाथ को भी रब करते हैं ना, एक गर्म ठंडा होता, गर्म गर्म हो जाता है दोनों हाथ। जब एक बॉडी को दूसरे बॉडी पे रब करेंगे, रब करेंगे तो क्या हो जाएगा? अपोजिट चार्ज क्या हो जाता है? डेवलप हो जाता है, है ना? एक से इलेक्ट्रॉन निकल करके दूसरे पे चला जाता है। अच्छा, एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट, यानी कि चार्ज का ट्रांसफर हो रहा है, है ना जी? क्या हो रहा है इसमें? चार्ज का क्या हो रहा है? चार्ज is transferable. एक नया कॉन्सेप्ट निकल के आया कि चार्ज क्या है? ट्रांसफरेबल है। ट्रांसफरेबल का मतलब बताओ, ट्रांसफर हो सकता है किसके कारण? Due to electrons, due to electrons, है ना? चलिए बहुत अच्छी बात है। अब आप लोगों को यह ध्यान रखना है कि जब हमारा चार्ज हो रहा है, है ना, during charging, during charging important क्या है, जो सुनो ध्यान से, एकदम इंपॉर्टेंट पॉइंट कि during charging mass of object may decrease और इंक्रीज। इंक्रीज यानी कि जब हम चार्ज करेंगे तो उस ऑब्जेक्ट का मास या तो इंक्रीज होगा या फिर क्या होगा, डिक्रीज होगा, कि सेम रहेगा, कांस्टेंट भी रह सकता है। चलो समझते हैं, है ना दोस्त, है ना, बात तो सही बोल रहा है तुम, कांस्टेंट भी रह सकता है, तो हम लोग इसलिए वर्ड कर लीजिए मे इंक्रीज और डिक्रीज। मे का मतलब हो सकता है और नहीं भी हो सकता है। क्लियर है ना? यहां पे बताओ कांस्टेंट रह सकता है फ्रिक्शन वाला मेथड में? नहीं रह सकता है। क्यों नहीं रह सकता है? क्योंकि हमको सबको पता है कि न्यूक्लियस बहुत भारी होता है। न्यूक्लियस के सामने इलेक्ट्रॉन का कोई औकात, वजन के हिसाब से कोई औकात नहीं है ना। मतलब कि एक बटा सोलह सौ सत्ताईस भागा हल्का होता है, यानी कि डेढ़ हजार गुना, दो हजार गुना भारी होता है प्रोटॉन। किससे? इलेक्ट्रॉन से। दो हजार सोलह सौ सत्ताईस, सोलह सौ अट्ठाईस इलेक्ट्रॉन और एक प्रोटॉन का मास क्या रहेगा? मास में, चार्ज में नहीं। किसकी बात मैं कर रहा हूं? मास की चर्चा कर रहा हूं मैं। तो लगभग 1628 के आसपास, 1628 प्रोटॉन, सॉरी इलेक्ट्रॉन, हाँ 1800 कुछ ना, 1827 के आसपास, ठीक है, 1831, 1828, 1836, पता नहीं क्या है सही, लगभग लगभग 2000 मानते हैं ना, लगभग 2000 इलेक्ट्रॉन एक तरफ तराजू पर रखिए और एक प्रोटॉन तराजू पर रखिए, दोनों क्या होगा? बराबर होगा। चार्ज में कि वजन में? वजन में, है ना। लेकिन फिर भी कुछ तो है ना बेचारा, अरे बहुत कम है इलेक्ट्रॉन का वजन, लेकिन कुछ तो है ना कि नहीं है? तो बताइए भाई साहब, इस ग्लास रॉड से इलेक्ट्रॉन निकल करके कहां गया? बोलो, सिल्क में। तो ये ग्लास का मास डिक्रीज हुआ कि इंक्रीज हुआ? बोलिए। तो mass of glass rod, mass of glass rod क्या हो गया बताओ तो? डिक्रीज कर गया। अब मास ऑफ सिल्क क्या हो गया? बोलो यार, इंक्रीज कर गया। वेरी गुड। यहां पे कुछ हुआ हो, मास ऑफ प्लास्टिक रॉड क्या हो गया? मास ऑफ प्लास्टिक रॉड, जल्दी बोलो, इंक्रीज के डिक्रीज? इंक्रीज कर गया। आइए मास ऑफ सिल्क क्या हो गया? बोलो यार, डिक्रीज कर गया। मतलब ये कि जिसके पास पॉजिटिव चार्ज आता है उसका मास क्या हो जाता है? घट जाता है। और जिसके पास नेगेटिव चार्ज आता है उसका मास क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। नहीं काहे? क्योंकि उसमें इलेक्ट्रॉन ज्यादा हो गया है, है ना। और इलेक्ट्रॉन के कारण उसका वजन थोड़ा सा क्या हो चुका है? बढ़ चुका है। समझ में आया बात कि नहीं? आप सुनिए ध्यान से, इसके पास प्लस, इसके पास माइनस, अभी दोनों आपस में जब ले जाएंगे तो क्या होगा? रगड़ करके फिर आपस में ले जाएंगे तो क्या करेगा? अट्रैक्ट करेगा कि रिपेल करेगा? अट्रैक्ट करेगा ना। उसी तरह से तुम हाथ को एकदम जानता है दो चार पांच मिनट तक ऐसे ऐसे रगड़ो, और उसके बाद जब तुम देखेगा ना तो हाथ एक दूसरे से क्या होगा, चिपकेगा। नहीं, एक्सपीरियंस बता रहा हूं, दो चार मिनट तक ड्राई रहना चाहिए हाथ, भींगा हुआ नहीं रहना चाहिए। प्लीज ध्यान रखें, हाथ कैसा रहना चाहिए। इलेक्ट्रिसिटी सबसे अच्छा कंडक्ट ड्राई कंडीशन में कर रहा है। तो जब हाथ को ऐसे बहुत जोर से घिसोगे ना दो चार मिनट तक ऐसे, और जब देखोगे ना तो मालूम चलेगा कि हाथ क्या हो रहा है आपस में चिपक रहा है। अलग करने में थोड़ा सा मेहनत लगेगा, ये आप फील कर सकते हो, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहला मेथड फ्रिक्शन। अब फ्रिक्शन के कारण क्या हुआ जल्दी बताओ, चार्जिंग हुआ कि नहीं हुआ, और चार्ज कैसे हुआ पता चल गया। ये बता चुके हैं इलेक्ट्रॉन किससे किसमें जाएगा, बताए हैं ना। उसका इलेक्ट्रॉन अफिनिटी जिसका कम होगा उससे इलेक्ट्रॉन निकल करके जिसमें ज्यादा होगा उसमें चला जाएगा, बता चुके हैं ना। चलिए, तो हो गया फ्रिक्शन मेथड। उतार लिए आप लोग, उतार लिए, चल लीजिएगा जल्दी करिए। टोटल चार्ज क्या रहेगा बउआ, टोटल चार्ज कांस्टेंट रहेगा ना? अरे बोलो, टोटल चार्ज क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। आपको पता है लगभग लगभग ten to the power minus six coulomb के आसपास चार्ज का ट्रांसफर होता है। अगर एक बार आप रगड़ते हो ना अच्छा से, लगभग नॉर्मली आप वन टाइम्स अगर आप घस घिसते हैं ना कैसे एक दो सेकंड, तीन सेकंड, चार सेकंड तक, तो लगभग लगभग कितना कूलम जाता है? हाँ, वन माइक्रो कूलम के आसपास जाता है। अब बताओ तो वन माइक्रो कूलम में कै गो इलेक्ट्रॉन होता है? इसको मिटा सकते हैं ना? आए इधर देखो तो सा तुम लोग, अगर एक बार हम रब करेंगे तो लगभग लगभग कितना इलेक्ट्रॉन जाएगा? तो number of electrons in one है ना, N number of electrons, number of electrons in one microcoulomb, तो एन बराबर कितना, क्यू बटा ई बताए थे ना कि नहीं? और क्यू कितना, एक गुने दस के पावर माइनस छह, बटा वन पॉइंट सिक्स गुने दस के पावर माइनस उन्नीस। जल्दी फटाफट बताते जाओ। सोलह छह छियानवे, नहीं नहीं सिक्स पॉइंट टू फाइव, ठीक, into ten to the power twelve electron ना, हाँ सिक्स पॉइंट टू फाइव लिखे, थोड़ा सा दशमलव नहीं लिखाया। अब एक चीज मैं बताऊं, इसमें से मैं ये गारंटी नहीं लेता हूं सबको समझ में आएगा, क्योंकि मैं जो चीज बता रहा हूं ये बारीकी से देखने वाला चीज है, बारीकी से देखने वाला चीज है, बारीकी से देखने वाला चीज है क्या, उसको समझोगे ध्यान से।
एक बार लगभग वन टाइम्स, यानी कि एक बार हम एक साइकिल घिसते हैं तो लगभग लगभग कितना चार्ज ट्रांसफर होता है? दस के पावर माइनस छह। और इतना चार्ज में कै गो इलेक्ट्रॉन होता है लगभग लगभग? अच्छा खासा वैल्यू है ये कि कम है? दस के पावर बारह तो काफी वैल्यू होता है ना, कि कम होता है? अब मैं क्या बोल रहा हूं, ये सभी के सभी इलेक्ट्रॉन्स ये भाई साहब कहां गए बता सकते हैं आप? ये सारा का सारा इलेक्ट्रॉन्स क्या हुआ? ट्रांसफर होगा किसके ऊपर? सिल्क के ऊपर आ गया होगा। किसके ऊपर आया? सिल्क के ऊपर। और निकला कहां से? निकला कहां से? ग्लास रॉड से निकला, इसके ऊपर आ गया। अब मैं क्या बोल रहा हूं, मैं क्या बोल रहा हूं, ये इलेक्ट्रॉन तो हर एक पॉइंट पर रखा होगा, पॉइंट टू पॉइंट रखा होगा ना। ये सिल्क है, यहां पे, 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 ऐसे करके सब आ गया। कौची आया बताओ, ये सब क्या है? सब बोलेगा क्या पढ़ा रहे हैं सर, ये सब तो ऊपर ऊपर जा रहा है, लेकिन समझोगे तो बहुत मजा आएगा मैं क्या पढ़ाना चाह रहा हूं। आया ना इस पे हो। लेकिन ई दो गो इलेक्ट्रॉन के बीच में गैप जो है ना, यानी कि स्टेप साइज, वो क्या है? वेरी वेरी लार्ज कि वेरी वेरी स्मॉल? क्यों स्मॉल? क्योंकि ढेर सारा इलेक्ट्रॉन गया है। कितना गया है? नहीं, कितना कूलम में? वन माइक्रो कूलम में नहीं। तो इतना इलेक्ट्रॉन इस पे जब पूरा फैल गया होगा, तो याद है तुम लोगों को चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन में कंटिन्यूअस, डिस्क्रीट नहीं, कंटिन्यूअस में भी लीनियर, सरफेस। अब बताओ मेरे को तुम, अगर ये गैप बहुत कम होगा तो ये पूरा चार्ज डिस्क्रीट नजर आएगा कि कंटिन्यूअस नजर आएगा? हाँ, इसका मतलब इस रॉड से जो चार्ज निकला ये कैसा निकला? यूनिफॉर्म निकला कि एक, एक जगह से निकला? आए यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड था नहीं। मतलब का बउआ कि ये प्लास्टिक का रॉड अगर हम कपड़ा में से रगड़ेंगे, है ना, और मान लीजिए कि पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉन एक ही जगह से निकल कर जाएगा तो यहां पे तो गड्ढा हो जाएगा ना थोड़ा सा। नहीं समझ में आया मेरा लॉजिक कि नहीं? लेकिन ऐसा होता है नहीं ना, पता चलता है कि कहीं कुछ हुआ है, लेकिन चार्ज तो आ जाता है ना। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि चार्ज इस पे कैसा डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूटेड है, कंटिन्यूअसली यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, नहीं, इसलिए ये जो साइज है ना, स्टेप साइज इंटीग्रल मल्टीपल है। एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन, कभी भी साढ़े चार इलेक्ट्रॉन नहीं होगा, कभी भी पौने पांच इलेक्ट्रॉन नहीं होगा, कभी भी सिक्स पॉइंट टू इलेक्ट्रॉन नहीं होगा, सिक्स पॉइंट जीरो टू इलेक्ट्रॉन नहीं होगा। होगा छह के बाद क्या होगा? सात, सात के बाद तो एक्चुअली में दूरबीन लगा के माइक्रोस्कोप से देखेंगे ना तो पॉइंट पॉइंट दिखेगा, लेकिन ऐसे देखेंगे तो क्या नजर आएगा? कंटिन्यूअसली नजर आएगा, है क्या कि नहीं आएगा? तो जितना भी चार्ज का ट्रांसफर हो रहा है वो डिस्क्रीट वे में हो रहा है कि कंटिन्यूअस वे में हो रहा है? हो रहा है ना। क्यों हो रहा है कंटिन्यूअस वे में? क्योंकि स्टेप का जो साइज है, यानी कि जो इलेक्ट्रॉन के डिस्ट्रीब्यूशन का पूरे रॉड पे जो साइज है ना, दो इलेक्ट्रॉन के बीच में गैप है, वो क्या है? गैप बहुत छोटा है, तो कैसा नजर आ रहा है? हाँ, यही समझाना था। समझ में आया बात? क्लियर है? चलो बहुत अच्छी बात है। तो आगे बढ़े अब हम लोग, उतारना है, हैं? तो कंटिन्यूअसली डिस्ट्रीब्यूटेड होगा ना, यानी कैसा डिस्ट्रीब्यूशन होगा? कंटिन्यूअस। अगर सिल्क का कपड़ा है तो सरफेस डिस्ट्रीब्यूशन होगा, रॉड है तो लीनियर डिस्ट्रीब्यूशन होगा, और अगर बॉडी है तो कैसा डिस्ट्रीब्यूशन होगा? वॉल्यूमेट्रिक होगा, ठीक है ना। चलिए बहुत अच्छी बात है। कौन सा मेथड पढ़े हम लोग? कौन सा मेथड पढ़े? फ्रिक्शनल मेथड पढ़े। तो charging by conduction, charging by conduction, इसमें क्या होता है कि when a charged object है ना is kept in contact with, अच्छा किसके साथ कांटेक्ट बनाना है? चार्ज्ड और अनचार्ज दोनों हो सकता है, ठीक है ना। विथ चार्ज्ड और अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट, या फिर मुझे चार्जिंग करना है ना तो मैं चार्ज को हटा देता हूं, सिर्फ अनचार्ज लिखता हूं ना, with uncharged object charging takes place. समझा बाबू हम क्या बोले? ये तुम्हारे पास एक ऑब्जेक्ट है हो, और ये तुम्हारे पास एक और ऑब्जेक्ट है, ये रॉड है, और क्या किया तुम, इसको क्या हुआ, क्या किया कि इसके ऊपर कुछ चार्ज है, कैसा चार्ज है बताइए, बोलिए जी, प्लस चार्ज है, इसको लेके गए, इस पे टच कर दिए, टच कर दिया तुम, अब इसको टच किया ना तो ऐसा हो गया ये, क्या वो बताओ मेरे को तुम, ये अनचार्ज था है ना जी, अभी क्या हो गया, चार्ज हो गया ना? बोलो भाई, समझ में आ रहा है बात? कैसा चार्ज इस पे था तो इस पे भी कैसा चार्ज हुआ? इसका मतलब क्या समझा, इसमें जो चार्जिंग होगा अलग चार्जिंग होगा कि सेम तरीके का होगा? अगर बॉडी निगेटिव था तो बॉडी कंडक्शन के बाद भी कैसा चार्ज आएगा, निगेटिव आएगा। और बॉडी अगर पॉजिटिव है तो कंडक्शन के बाद कैसा चार्ज आएगा, पॉजिटिव आएगा नहीं, यानी कि same nature of charge produced. यहां पे सबसे बड़ी चीज जानते हो क्या जानना है, तुमको लगेगा कि सर इस पे चार्ज क्यू था, सुनना ध्यान से, और जब इसको कांटेक्ट में लाए ना सर तो इस पे चार्ज अब बच गया क्यू वन, इस पे कितना बच गया बोलो क्यू टू। समझ में आ रहा है बात मैं क्या बोल रहा हूं? टोटल चार्ज इस रॉड पे कितना था पहले, क्यू था, और इस पे कितना चार्ज था टोटल, कितना था, जीरो। क्यों? न्यूट्रल था ना, ये अनचार्ज है ना। लेकिन जब इस रॉड को इस पे टच किए, कांटेक्ट में लाए, तो ये चार्ज हो गया। तो अब इस पे कितना चार्ज नहीं का हो गया बाद में क्यू वन, इस पे कितना हो गया, तो ये चार्ज कहीं बाहर से आया, किसका चार्ज इसके ऊपर आया, रडवा का ना। तो रड का चार्ज घटना चाहिए कि बढ़ना चाहिए? घटना चाहिए इसका, लेकिन दोनों मिलकर किसके बराबर होना चाहिए? पहले जितना था तभी तो चार्ज कंजर्व रहेगा। अरे चार्ज का कंजर्वेशन, तो फ्रॉम conservationofcharge क्यू किसके बराबर होगा, Q one plus Q two. अब मेरा सवाल तुमसे एगो ये है कि क्या ये क्यू वन और क्यू टू दोनों बराबर होगा? जितना इस पे रहेगा उतना ही उस पे जाएगा। मान लो इसके पास दस कुलम था, तो क्या जब सटाएंगे तो पांच कुलम इसके पास, पांच कुलम इसके पास, ऐसा होगा? किसके पास ज्यादा होगा? क्यों नहीं समझना बात को, है ना। Transfer of charge takes place till both object acquire सेम पोटेंशियल बहुत इंपॉर्टेंट है ये। कब तक जाएगा चार्ज? सुनो ध्यान से, इस पे ना बउआ हम लोग Numericals करने वाले हैं, अब बहुत सारा कॉन्सेप्ट सीखने वाले हैं। कब? जब हम लोग पढ़ने वाले हैं, क्या चीज पढ़ने वाले हैं? पोटेंशियल जब पढ़ेंगे ना तब अच्छे से कहानी समझ में आएगी। जैसे अभी मैं समझा सकता हूं तुमको बस इतना ही कि एक काम कर, एक बड़ा सा बाल्टी ले ले, एक छोटा सा डब्बा ले ले, और दोनों का लेवल, पानी का लेवल दोनों में अलग अलग है। सुनना ध्यान से मैं क्या बोल रहा हूं। और अगर दोनों पाइप से जोड़ देंगे तो क्या पानी एक तरफ से दूसरी तरफ आएगा कि नहीं आएगा? किधर से किधर आएगा? आप सोचो जरा, किधर से किधर आएगा? जिसके, जिस, जिस तरफ लेवल ज्यादा है, हाइट ज्यादा है, उधर से पानी किधर आएगा? लो की तरफ आएगा। क्या ऐसा बोल सकते हैं कि बाल्टी का पानी और, आ, डब्बा का पानी दोनों बराबर हो जाएगा और तब पानी नहीं जाएगा इधर, ऐसा है बोल सकते हैं? नहीं। क्या बराबर हो जाएगा? पानी की लेवल। लेवल क्या लेवल को पानी से कोई लेना देना है? आए? एक बाल्टी में एक बित्ता पानी भरो, एक बोतल में एक बित्ता पानी भरो, दोनों का हाइट क्या है? सेम है, लेकिन पानी का क्वांटिटी दोनों में सेम है। वही चीज यहां पे मैं बोल रहा हूं। यहां पे तुम लोग को क्या करना है कि चार्ज कब तक ट्रांसफर होता रहेगा इसमें, बोल जल्दी, कब तक? जब तक कि क्या चीज सेम ना हो जाए। नहीं, चार्ज नहीं, पोटेंशियल जब तक इक्वल ना हो जाए। अगर दोनों का पोटेंशियल इक्वल हो जाएगा तो चार्ज इसमें ट्रांसफर होना, जिस तरह से एक बाल्टी से पानी डब्बा में जाना तब तक नहीं तब बंद होगा जब तक कि दोनों का लेवल क्या ना हो जाए, सेम ना हो जाए। समझ में आ रहा है बात? तो लेवल सेम होना और पानी का क्वांटिटी सेम होना दोनों अलग अलग चीजें हैं। यहां पे पोटेंशियल का वैल्यू इक्वल होना और चार्ज का क्वांटिटी का इक्वल होना दोनों अलग अलग है ना। तो चार्ज का क्वांटिटी इक्वल नहीं होगा, क्या चीज इक्वल होगा? हाँ, लेकिन दोनों का चार्ज भी इक्वल हो सकता है। पता है कब? जब दोनों एक ही तरह का बॉडी हो, यानी दोनों सेम बाल्टी हो, इधर भी और इधर भी, तब कब तक, कब तक पानी आएगा? जब तक दोनों का हाइट क्या ना हो जाए, सेम ना हो जाए। और जैसे ही दोनों बाल्टी भी क्या है, सेम है ना, तो अगर दोनों का हाइट भी सेम हो गया तो पानी भी क्या हो जाएगा दोनों में सेम ना। तो चार्ज भी इक्वल कब होगा बोल? जब, हाँ, जब दोनों बॉडी क्या रहेगा, सेम रहेगा। लेकिन अगर बॉडी अलग अलग है तो चार्ज सेम रहेगा, पोटेंशियल सेम रहेगा? याद रहेगा ना। तो कंडक्शन में कौन चीज सेम रहता है?
पोटेंशियल सेम रहता है। चार्ज डिफरेंट हो सकता है ना? वेरी गुड। कैसा नेचर का चार्ज ट्रांसफर हो सकता है? सेम नेचर का। अगर बॉडी पॉजिटिव है तो चार्ज भी कैसा आएगा, और बॉडी निगेटिव तो चार्ज भी कैसा आएगा? तो कंडक्शन में कितने चीजों का ध्यान रखना है मुझे? तीन चीजों का, याद रहेगा? तीन चीजों का ध्यान रखना है। सबसे पहला, same nature of charge transfer होता है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट बताओ, बोलो बोलो कि कब तक चार्ज का ट्रांसफर होगा? जब तक पोटेंशियल की वैल्यू इक्वल ना हो जाए। क्या चार्ज दोनों में सेम रहेगा? नहीं, लेकिन हाँ ये चीज बोल सकते हैं कि सर इसका टोटल चार्ज और शुरू का टोटल चार्ज क्या रहेगा, क्योंकि वो कौन सा मेथड को फॉलो करेगा? conservationofcharge। समझ में आया बात कि नहीं? तो कंडक्शन में तीन चीज ध्यान रखना है ना। ये पहला पॉइंट, पहला पॉइंट क्या कि from conservationofcharge total initial charge must be equal to total final charge. Very good, चलो लिख सो लिख लेते हैं ना, उतारो फटाफट। अब हम लोगों को थर्ड मेथड पे ध्यान देना है। थर्ड मेथड क्या था? चार्जिंग बाय बताओ, इंडक्शन। ठीक है, ये क्या बोलता है? ये बोलता क्या है कि री, देखो ध्यान से क्या लिखा है, रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज, ठीक है, in a, in a neutral object. कब ऐसा होगा कि when a charged object is brings nearby it. समझना ध्यान से, इंडक्शन वाला चीज बोल रहे हैं हम लोग। देखो ये तुम्हारे पास न्यूट्रल बॉडी है। अब सब लोग मुझे बताएगा, अगर ये न्यूट्रल बॉडी है बाबू, सुनना ध्यान से, कैसा बॉडी है ये? न्यूट्रल बॉडी है, तो इसके पास प्रोटॉन न्यूट्रॉन है कि नहीं है? है ना, लेकिन क्या कैसा है वो? इक्वल है। अब इसके बगल में तुम क्या करोगे कि एक ई लेके आओगे, रॉड है, कैसा रॉड है बताइए? अरे एक रॉड है, चार्ज्ड रॉड है, चार्ज्ड रॉड है, लेके गए, किसके नजदीक लेके गए? किसके नजदीक लेके गए? इसके नजदीक लेके गए। क्या होगा? इंडक्शन होगा कि नहीं होगा बताओ? अरे इंडक्शन होगा ना बॉडी में, किसमें इंडक्शन होगा, इस वाला में कि इस वाला में? न्यूट्रल वाला में होगा ना इंडक्शन। तो क्या होगा पता है? ये देखो न्यूट्रल बॉडी है और ये देखो चार्ज्ड बॉडी है।
अब पता है क्या होगा, इसका जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है ना, अब अपने से फिर से अलग से, पहले एक सजा हुआ एक रूप से सब डिस्ट्रीब्यूटेड होगा, अब नए तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होगा, रीडिस्ट्रीब्यूशन यानी कि नया तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होना। अब क्या होगा पता है, सब माइनस वाला इधर चला आएगा, सारा का सारा इलेक्ट्रॉन इधर चला आएगा, और इधर इस तरफ कौन चीज बच कर रह जाएगा, बोलो भाई, प्लस वाला उधर रह जाएगा। अच्छा सुनना यहां पे ध्यान से, यहां पे समझने वाली बात है। समझने वाली बात क्या है, जो ध्यान से सुनो। रॉड के नजदीक में कैसा चार्ज इंड्यूस्ड हुआ है, अपोजिट की सेम? बोलो अपोजिट। ये पॉजिटिव है और ये कैसा है, तो opposite charge induced near by charged body. Charged body के पास वाला क्षेत्र में अपोजिट चार्ज इंड्यूस्ड होता है, जबकि कंडक्शन में कैसा चार्ज आ रहा था उसके ऊपर, सेम आ रहा था, है ना। यहां पे अगर रॉड पॉजिटिव है तो इधर क्या आ जाएगा, निगेटिव। अब तुमसे मैं जो सवाल करता हूं, ई वाला किनारा इस रॉड, रॉड क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा, रिपेल करेगा, और ई वाला किनारा क्या करेगा, इस रॉड को रिपेल करेगा। फाइनली होगा क्या, ई एस फिर इसके नजदीक आएगा कि दूर जाएगा? क्यों नजदीक आएगा बोलो? क्योंकि ई वाला डिस्टेंस डी है, ई वाला डिस्टेंस क्या है, डी डैश है। कौन ज्यादा है, कौन ज्यादा बताओ, डी डैश क्या है ज्यादा, किससे? और तुमको पता है ना कि फोर्स जो होता है ऑफ अट्रैक्शन या कौची रिपल्सन, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसके, आर के स्क्वायर के। पढ़ाएंगे क्योंकि हम लोग इसी से ना आगे कूलम्स लॉ पढ़ने वाले हैं हम लोग। तो डिस्टेंस के क्या होता है, डायरेक्टली कि इनवर्सली? जितना ज्यादा दूर होगा फोर्स की वैल्यू कम होगी कि ज्यादा होगी? कम होगी, है ना। अब सोच, ये माइनस वाला ज्यादा फोर्स लग रहा है तो अट्रैक्शन वाला फोर्स ज्यादा लग रहा है, और रिपल्सन वाला फोर्स कौन जीतेगा, अट्रैक्शन वाला कि रिपल्सन वाला? तो ये फाइनली क्या करेगा? इसीलिए जब तुम अपना पेन को जब बाल में ऐसे रगड़ करके कागज पे चिपकाते हो ना, तो कागज क्या होता है, लेकिन कागज के पास पहले से कोई चार्ज था हो? अरे ये कागज का टुकड़ा जो रखा तुम, उसके पास पहले से कोई चार्ज है नहीं, लेकिन पेन को रगड़ा तो कौन सा क्या हो गया उसमें चार्ज आया ना पेन में। अब पेन में चार्ज आ गया, जैसे ही कागज के पास लेके गया तो कागज में क्या को चार्ज इंड्यूस्ड हुआ, दो गो, दो गो हुआ इंड्यूस्ड। पेन के पास कौन सा चार्ज इंड्यूस्ड हुआ था? बोलेगा सर ये तो डिपेंड करेगा पेन कौची का है। अगर पेन ग्लास का है तो प्लस चार्ज इंड्यूस्ड होगा, और पेन अगर प्लास्टिक का है तो कौन सा चार्ज होगा इंड्यूस्ड? एकदम सिंपल है, कहाँ टेंशन लेना है, कुछ नहीं लेना टेंशन, है ना। इस रॉड को अगर हम ऐसे ऐसे खींचेंगे तो रॉड के पास कौन सा चार्ज, इस, इस पे कौन सा चार्ज आया? निगेटिव आया, वेरी गुड। अब जब इसके पास हम एक कागज का टुकड़ा लेके गए तो इस, इसके पास कौन सा चार्ज, तो इस तरफ कौन सा चार्ज कागज का? पॉजिटिव, और इस तरफ कागज का, लेकिन अब ये पॉजिटिव अट्रैक्ट करेगा, निगेटिव वाला क्या करेगा? रिपेल करेगा। लेकिन कागज किधर आएगा, इधर किधर? क्यों आएगा इधर बताओ? क्योंकि इसका डिस्टेंस कम है, इसका डिस्टेंस, समझ में आ रहा है बात को? तो किसी बॉडी में चार्ज पहले से नहीं था, अब आया, कौन सा मेथड से? फ्रिक्शन से कि कंडक्शन से कि इंडक्शन से? तो इंडक्शन में टच करना जरूरी है? नहीं, फ्रिक्शन में टच होना जरूरी है। कंडक्शन में सिर्फ ऐसे पहले से चार्ज होना चाहिए, फ्रिक्शन में चार्ज होने की जरूरत नहीं है। ये भी न्यूट्रल, ये भी न्यूट्रल, जैसे घिसेंगे चार्ज हो गया। लेकिन कंडक्शन में ऐसा नहीं है, कंडक्शन पहले से चार्ज होना चाहिए नहीं, और इसको चार्ज वाले ले जाएंगे न्यूट्रल वाला में तो इसमें चार्ज चला जाएगा, नहीं हो कब तक जाएगा? जब तक चार्ज ना सेम हो जाए, पोटेंशियल ना सेम हो जाए। और इंडक्शन में क्या कर रहे हैं कि पहले से चार्ज था, अब इसके टच नहीं करना है, टच नहीं करना है, क्या करना है? बगल में लेके जाना है। अब बगल में जैसे ले गए, अगर इस पे प्लस है इधर कौची हो गया, ऐसा माइनस इधर क्या हो गया, और उधर क्लियर है, कोई दिक्कत बोलो नहीं ना? फटाफट निकलो, लिखो एकदम जल्दी सा फटाफट। चलिए बहुत अच्छी बात है। आए तो यहां पे कौन सा फोर्स ज्यादा, अट्रैक्शन की रिपल्सन? अट्रैक्शन। तो यहां पे मैं लिख देता हूं कि फोर्स जो है ना, अट्रैक्शन जो है ना ज्यादा है किससे? रिपल्सन से। तो बउआ हो, इंडक्शन के चार्जिंग में हमेशा अट्रैक्शन होगा कि रिपल्सन होगा? अट्रैक्शन होगा ना हमेशा, याद रहेगा ना। चलिए उतार लीजिए फटाफट। अब इधर सुनो जरा सा, जमीन को जानते हो? जमीन अर्थ जो होता है ना, बड़ी भुक्खड़ होता है। अर्थ को देखे हैं ना आप लोग, अर्थिंग समझते हैं? अर्थिंग, अर्थिंग जहां कर दीजिएगा तो पोटेंशियल कितना हो जाएगा? पोटेंशियल कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। बड़ी भुक्खड़ है, इसको प्लस दोगे तो भी रख लेगा, माइनस दोगे तो भी रख लेगा। अब देख, उबला रॉड यहां पे लाओ, उबला फिर यहां पे लाया, तुम लाया ना यहां पे, इधर कौन सा चार्ज था? निगेटिव था, इधर पॉजिटिव था। अब तुम क्या किया, इधर से को तार जोड़ा और इस तार को ऐसे जोड़ के जमीन में गाड़ दिया। पता है क्या हुआ? क्या हुआ जल्दी बताओ, ये मिटा दें, क्या हुआ बताइए। इस सब जो है ना अर्थ, सब पॉजिटिव को क्या किया? खा गया। अब खा गया और इसको अब यहां पे, अब इसके पास इधर आ गया कौन सा चार्ज, इधर खत्म हो गया नहीं। अभी बॉडी कैसा बन गया? निगेटिवली चार्ज्ड बॉडी बन गया। और इसको अर्थ नहीं करते, सुनना ध्यान से, इसको अर्थ नहीं करते और इस रॉड को फिर यहां से हटा लेते तो फिर से क्या हो जाता ये, फिर से क्या हो जाता दोबारा, फिर से अपना चार्ज फिर से जैसे पहले था वैसे हो जाता, और फिर से क्या बन जाता? न्यूट्रल बन जाता। समझ में आ रहा है बात? लेके गए नजदीक में, चार्ज हो गया, जैसे ही हटा दिए फिर से क्या बन गया? न्यूट्रल। लेकिन हम उल्टा किए, लेके गए और इधर वालों को क्या कर दिए? अर्थिंग कर दिए, और अब इसको हटा देते हैं तो अब तो ये बेचारा निगेटिव इधर रह गया, पॉजिटिव इधर है नहीं, तो अब कैसा बॉडी बन गया? और अगर इधर वाला को अर्थ कर देते तो, तो पॉजिटिव बन जाता ना। तो इंडक्शन से और अर्थिंग दो मेथड है ना, पहले इंडक्शन और दूसरा कौन सा? अर्थिंग कर देंगे तो हमको जैसा बॉडी चाहिए वैसा मिल जाएगा, नहीं मिल जाएगा? अगर पॉजिटिव बॉडी चाहिए तो मिल जाएगा, और निगेटिव बॉडी चाहिए तो भी, समझ में आ रहा है बात कि नहीं? तो अर्थिंग, अर्थ जनरली क्या होता है ना, लोग अर्थ, अर्थ कौन सा चार्ज को खाता है, पॉजिटिव को कि निगेटिव को? अभी बोल रहा है देखो निगेटिव को। अभी क्या बोले हम, अर्थ बहुत बड़ा भुक्खड़ आदमी है, भुक्खड़ है मतलब क्या, प्लस दोगे तो भी खा जाएगा, माइनस दोगे तो भी खा जाएगा। आप पोटेंशियल कितना कर देगा, तो जिस जगह पे अर्थिंग कर दोगे उस जगह का पोटेंशियल की वैल्यू कितना बोलोगे तुम लोग, जीरो बोलोगे, है ना। हम लोग पढ़ने वाले हैं अर्थिंग, पोटेंशियल सब पढ़ने वाले हैं, है ना। अभी मैं सिंपल सा सिर्फ बेसिक बेसिक चीज मैं बता रहा हूं, है ना, ज्यादा डिटेल्स में नहीं बता रहा हूं, ओके। तो ये हम लोग कौन सा मेथड पढ़े अभी? अभी चार्जिंग मेथड पढ़ लिए ना तीनों, कौन कौन सा मेथड था?
हाँ, पहला का फ्रिक्शन, दूसरा, तीसरा, किसमें कैसा प्रॉपर्टी होता है पता चल गया, कोई दिक्कत नहीं ना? अब हम लोग का लास्ट टॉपिक आज का है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्ज, है ना। चलिए लास्ट टॉपिक लिखते हैं। इसमें ज्यादा दिमाग हम लोग नहीं लगाएंगे, इसलिए इसमें ज्यादा दिमाग नहीं लगाएंगे क्योंकि हम लोग डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास पहले से क्या कर चुके हैं, पढ़ चुके हैं। तो जैसा कि मैं बता देता हूं, सबसे पहला, सबसे पहला तो यह है डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन। डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब पॉइंट टू पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन। और तीसरा, दूसरा कौन सा है बताइए, कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन। और कंटिन्यूअस में भी दो गो है वो मेथड, एक यूनिफॉर्म और दूसरा नॉन यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन। अब यूनिफॉर्म में भी तीन मेथड, लीनियर, दूसरा डिस्ट्रीब्यूशन और तीसरा और नॉन यूनिफॉर्म में भी तीन गो, लीनियर, इसमें भी वही तीनों, लीनियर, दूसरा सरफेस और तीसरा कौन सा बताओ, हाँ वॉल्यूमेट्रिक। इसमें भी तीन मेथड और इसमें भी तीन मेथड। अब सुनो ध्यान से, लीनियर चार्ज कहां कहां आ सकता है, कौन कौन जगह मिल सकता है? वायर में कैसा डिस्ट्रीब्यूशन होता है चार्ज का? हाँ, रॉड में लीनियर होता है, है ना, हो, बहुत अच्छा बात है। डंडा में लीनियर है ना, पाइप में थिन पाइप, थिन पाइप। अब आइए देखिए सरफेस वाला में आइए, प्लेट, शीट, तीसरा और बताओ एक आगो, देखो क्या लिखे हैं, क्या लिखे हैं, हॉलो ऑब्जेक्ट। हॉलो ऑब्जेक्ट समझता है, जैसे ये पाइप हॉलो है ना, इसमें चार्ज अगर आएगा तो पूरा अंदर में रहेगा, बीच में हाँ, अंदर तो हवा है ना, अरे बीच में क्या है इसके, एयर है, तो अंदर चार्ज जाएगा, एयर में चार्ज जाएगा तो कहाँ रहेगा चार्ज, सबके सब सरफेस पे रहेगा ना। तो ये, और ये कहाँ रहेगा, वॉल्यूमेट्रिक वाला कहाँ पाया जाएगा, बोलो यार। सॉलिड ऑब्जेक्ट जैसे स्फीयर, होलो की सॉलिड, सॉलिड, सिलेंडर, सॉलो की सॉलिड। होलो स्फीयर में कैसा डिस्ट्रीब्यूशन होगा, होलो स्फीयर में कैसा डिस्ट्रीब्यूशन होगा बोलो, सरफेस होगा, है ना, कैसा होगा, सरफेस होगा, ठीक है। चलो इसको उतारो जल्दी फटाफट, हो गया। हम्म? लीनियर डिस्ट्रीब्यूशन में वायर है, रॉड है, थीन पाइप है। ये सभी का देखो ध्यान से प्लीज, ये तीनों डिस्ट्रीब्यूशन पूरा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में एकदम डेरिवेशन पॉइंट ऑफ व्यू से तो बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर ये डिस्ट्रीब्यूशन अगर नहीं समझा तो डेरिवेशन करना बहुत दिक्कत हो जाएगा, मतलब बहुत टफ हो जाएगा बबुआ, याद ही नहीं होगा डेरिवेशन आपको। इसलिए डेरिवेशन के लिए आपको ये डिस्ट्रीब्यूशन पहुंच समझना बहुत जरूरी है। अब बात उठती है कि डिस्क्रीट यानी पॉइंट टू पॉइंट मेथड, मतलब क्या, कुछ यहां रख दिए, कुछ यहां रख दिए, कुछ यहां रख दिए, है ना। जैसे कि एगो पॉइंट ए है, एगो पॉइंट बी है, एगो पॉइंट सी है, यहां पे दो कुलम रख दिया बउआ, यहां पे तीन कुलम, यहां पे एक कुलम। ये कैसा डिस्ट्रीब्यूशन है बताइए, कैसा डिस्ट्रीब्यूशन है चार्ज का? डिस्क्रीट है। कैसा है ये? डिस्क्रीट है। डिस्क्रीट का मतलब समझ में आया बात? अब क्या एक एक पॉइंट पे रखा रहेगा, ठीक है ना, तो उसको कैसा डिस्ट्रीब्यूशन बोलेंगे? आए डिस्क्रीट बोलेंगे, है ना। तो डिस्क्रीट में कभी कोई टेंशन नहीं होगा, क्योंकि हर एक पॉइंट का अपना खुद का एनालिसिस कर सकते हैं। दिक्कत कहां पे आने वाला है? यूनिफॉर्म मतलब हर जगह बराबर मात्रा में, और नॉन यूनिफॉर्म का मतलब ज्यादा कम, है ना, अलग अलग जगह पे कुछ हो सकता है, कोई प्रेडिक्ट ही नहीं कर सकते कैसे है, बढ़ते क्रम घटते क्रम घटते बढ़ते बढ़ते घटते, है ना, बढ़ रहा है बढ़ रहा है बढ़ अचानक घटने से घटना शुरू हो गया।
है ना। कंटिन्यूअस वाला पढ़ाना है, कंटिन्यूअस। अगर कंटिन्यूअस पढ़ लिया तो डिसकंटिन्यूअस आसान हो जाएगा। तो सबसे इस पहले ना इसमें तुम क्या पढ़ने वाले हो, एक वर्ड ध्यान देना, मैं जो लिख रहा हूं क्या लिखा याद है तुम लोगों को? क्या लिखा जी? बहुत इंपॉर्टेंट है। मास में कौन सा डेंसिटी? मास डेंसिटी था ना, कई गो मास डेंसिटी था? तीन गो। कौन कौन? लीनियर chargedensities, वहां पे क्या पढ़ाए थे? लीनियर मास डेंसिटी, लेमडा याद है ना, क्या पढ़ाए थे? लेमडा। दूसरा क्या पढ़ाए थे? सरफेस chargedensities, सिग्मा। और तीसरा कौन सा हो? वॉल्यूमेट्रिक chargedensities, मतलब क्या यहां पे रो होता क्या है? ये हो गया हमारा लेमडा। कैसे निकालते हैं? टोटल चार्ज बटा टोटल लेंथ, मतलब क्यू बटा एल, लेमडा के वैल्यू हो गई। जिस तरह से मास में था ना टोटल मास बटा टोटल लेंथ, यहां पे क्या रहेगा? टोटल चार्ज बटा टोटल लेंथ। सिग्मा में क्या रहेगा? टोटल चार्ज अब बटा में टोटल, बताओ क्या चीज पे डिस्ट्रीब्यूट करोगे? सरफेस। सरफेस का मतलब क्या चीज? एरिया। तो यानी क्या हो जाएगा ये? क्यू बटा ए। और वॉल्यूमेट्रिक में क्या रहेगा? टोटल चार्ज अब बटा में टोटल क्या? वॉल्यूम, मतलब क्यू बटा क्या? वी, क्यू बटा वी। तो ये हो गया लीनियर chargedensities. फिर से ध्यान से सुनिए, चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन अगर हमको पढ़ना है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, अधिकतर क्वेश्चन डिस्ट्रीब्यूशन पे ही आता है, तो कंटिन्यूअस में भी उसको हम लोग को तीन कैटेगरी रखना है, लीनियर, सरफेस और वॉल्यूमेट्रिक, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट टर्म क्या है? Chargedensities. Chargedensities होता क्या है? टोटल चार्ज बटे टोटल लेंथ, यानी linear charge density. Total charge बटे टोटल एरिया, मतलब कि surface charge density. Total charge बटे टोटल वॉल्यूम, मतलब वॉल्यूमेट्रिक chargedensities. अब तुम लोग बोलेगा सर ये क्यों लिखे हो, इसकी जरूरत क्या है, वो मैं बताता हूं। जैसे कि समझना ध्यान से, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, है ना। मैं एक एक करके Numericals के थ्रू, वैल्यू के थ्रू, एग्जांपल्स के थ्रू समझा देता हूं, बहुत आसान से समझ में आ जाएगा, है ना। चलो हम लोग सबसे पहले किसकी चर्चा कर लेते हैं, लीनियर की, फिर किसकी चर्चा करेंगे, सरफेस की, फिर किसकी चर्चा करेंगे, वॉल्यूमेट्रिक की, है ना। आसानी से सबको समझ में आ जाएगा। देखते हैं एक एक करके। सबसे पहले लीनियर, लीनियर डिस्ट्रीब्यूशन। पेंट देखे हो? पेंट मान लो तुम पेंट लाया खरीद करके, पेंट को तुम चार्ज मान लो, पेंट को क्या मान लो, चार्ज। अब तुम जो पेंट का डिब्बा लाया है ना, सुनना ध्यान से सब लोग, पेंट का जो डिब्बा लाया है, मान लो उसमें दस कुलम चार्ज है। कितना कुलम चार्ज है बोलो यार? दस कुलम। अब तुम्हारे पास एक डोंटा था, ये रॉड था, और रॉड की लंबाई कितनी थी बताओ? अरे रॉड की लंबाई कितनी थी? एल। अब तुमने क्या किया पता है? पूरा पेंट से इस रॉड को क्या किया, रंग दिया। क्या किया आखिर तुमने पता है? पूरे पेंट को इस, इस रॉड को रॉड दिया, रंग दिया, मतलब कि कलर कर दिया। तो पेंट चार्ज था ना, पेंट को क्या मानोगे तुम लोग? चार्ज मानोगे। तो दस कुलम चार्ज को तुमने टोटल लेंथ पे क्या किया, बराबर बराबर फैलाया कि एक जगह ज्यादा एक जगह कम फैलाया? बराबर फैलाया। बहुत अच्छी बात है। अब कितना चार्ज था ये? अरे कितना था? मान लेते हैं कि लेंथ का वैल्यू है चार मीटर, और क्यू कितना कुलम था बताओ? अभी तुमने बताया रॉड का लंबाई कितना ले लेते हैं, चार मीटर। बोलो भाई। हाँ, और कितना चार्ज फैला दिया तुमने? क्यू, क्यू का वैल्यू कितना ले लिए? तो हम लोग लेमडा, लेमडा क्या पढ़ाए थे? लेमडा बताओ, क्यू पे टोटल चार्ज बटे टोटल लेंथ। टोटल चार्ज कितना फैलाया इस पे? दस। और लंबाई कितना था, कितना आया? क्या यूनिट है देखो तो, यूनिट क्या है बताओ? कुलम्ब। इसका मतलब पता चला तुम लोग को कि सर एक मीटर में कै कुलम चार्ज है? टू पॉइंट फाइव। अगर मैं तुमसे बोलूं कि बउआ हो यहां पे एगो लेंथ ले ले, कितना लंबा बताइए, तो लेट कर लीजिए, elemental length, elemental length dx, तो इतना दूर में कितना चार्ज आएगा? अरे इतना दूर में कितना चार्ज आएगा, कितना माने हम? डी क्यू माने। अब उस डी क्यू की वैल्यू कितनी हो जाएगी? Elemental charge इस डी क्यू की वैल्यू कितनी हो जाएगी? बोलूँगा मैं तुमसे कि बताओ मेरे को, यहाँ पे पूरा रॉड कितना लंबा था? एल था। एल का मतलब कई मीटर? चार मीटर। तो कितना चार्ज दिया था सब में? दस कुलम। तो एक मीटर में क्या कुलम? टू पॉइंट फाइव कुलम। आप कितना लंबा लंबाई लिया है? डीएक्स में कितना लेगा चार्ज है बताओ? इतना दूर में कितना चार्ज है, कैसे निकालेगा? वही निकालने के लिए तो बोल रहा हूँ। तो एक मीटर में कितना चार्ज है? ये क्या है लेमडा बताइए, लेमडा है क्या? लीनियर चार्ज, ये लेमडा क्या है? लीनियर chargedensities है। कहने का मतलब क्या है? चार्ज इन कौन सा length? Charge in unit length. Unit length का मतलब इकाई लंबाई में नहीं। याद है बचपन में क्वेश्चन बनाते हैं यूनिटरी मेथड, दस रुपया में पाँच कलम तो एक कलम का दाम कितना, तो कैसे निकालता था याद है? अगर टेन रुपीज मतलब फाइव पेन, तो one, one pen is equal to two rupees ना, एक पेन का दाम कितना? तो अगर बोलो तीन कलम का, तीन कलम का दाम बता दो, कितना बताओगे? छह रुपए बताओगे ना। तो वही तो यहाँ पे है कि चार मीटर में कै कुलम, चार मीटर में कै कुलम, दस कुलम, तो डीएक्स मीटर में कितना कुलम कैसे निकालेगा? तो पहले एक मीटर में निकालना पड़ेगा, तो चार मीटर में दस, तो एक मीटर में कितना? हाँ यही बात यहाँ पे है। एक मीटर में चार्ज कितना? दो दशमलव पाँच, डीएक्स मीटर में कितना? तो दो दशमलव पांच गुना डीएक्स नहीं, तो डी तो यानी छोटका चार्ज, यानी इतना दूर में कितना चार्ज माने हैं? डी क्यू कैसे निकालेंगे डी क्यू की value? Lambda into lambda into, क्योंकि लेमडा कितना का लंबाई है, कितना का चार्ज है इकाई का, और कितना दूर का निकालना है डीएक्स का, निकल गया ना डीएक्स का, ये निकल जाएगा डीएक्स का, है ना। और फिर इसी को हम लोग इंटीग्रेशन में लाएँगे, नहीं जी, जब इंटीग्रेट कर देंगे जहाँ से जहाँ तक, तो वहाँ से वहाँ तक का निकल जाएगा चार्ज कि नहीं। तो हम बार बार बोल रहे थे कंटिन्यूअस जब भी पढ़ेंगे ध्यान रखेंगे, चाहे लीनियर पढ़ें, चाहे सरफेस पढ़ें, चाहे वॉल्यूमेट्रिक पढ़ें, कंटिन्यूअस में हमेशा एलिमेंटल लेंथ की जरूरत पड़ेगी, नहीं जी, एलिमेंटल लेंथ या एलिमेंटल एरिया या एलिमेंटल वॉल्यूम। अगर लीनियर है तो ले डीएक्स लेना, अगर सरफेस है तो क्या लेना, डीए लेना, और वॉल्यूमेट्रिक है तो क्या लेना, डीवी लेना, है ना। तो यहाँ पे कैसे निकालेगा छोटका चार्ज, डी क्यू कैसे निकालेगा, तो लेमडा इंटू dx। अब जितना हम निकालना निकाल सकता है, नहीं कोई दिक्कत, उतार लो फटाफट। ये हो गया लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन। अब मैं तुमसे पूछूं चार मीटर में बताओ तो, यहां पे हेयर चार्ज इन 1.2 मीटर कितना आएगा बताओ? चार मीटर में कितना कूलम? दस कूलम। एक मीटर में कितना कूलम? तो कितना मीटर पूछ रहा है, तो क्यू बराबर कितना लिखेगा? 1.2 और गुना कितना? नहीं नहीं अभी मैं सिखाने दो ना, लेमडा से मल्टीप्लाई करेंगे। डीएक्स लेंथ में तो लेमडा डीएक्स, 1.2 मीटर में लेमडा 1.2, दो मीटर में लेमडा इंटू टू, 3.2 मीटर में लेमडा इंटू 3.2, तो 1.2 मीटर लेमडा है, तो लेमडा का वैल्यू कितना है? 1.2 गुना लेमडा का वैल्यू कितना है? तो 2.5। कितना आएगा हो? मल्टीप्लाई करते रहना, आंसर आ जाएगा कूलम। कितना? तीन, तो तीन कूलम हो जाएगा आंसर। यानी कि एक दशमलव दो मीटर में क्या कूलम चार्ज है? तीन कूलम। और डीएक्स लंबाई में कितना कूलम चार्ज है? डीक्यू कूलम। और डीक्यू का वैल्यू कितना है? लेमडा इंटू, हाँ यही था लीनियर डिस्ट्रीब्यूशन। उतार लीजिए सरफेस डिस्ट्रीब्यूशन। तो सुनो ध्यान से सब लोग, सरफेस डिस्ट्रीब्यूशन है ना। मैं क्या बोल रहा हूं कि वही क्या किया तुमने, वही डब्बा लाया और अब एक रॉड को नहीं रंगा। अब क्या किया, इतना बड़ा प्लेट था जिसका एरिया कितना था, अरे एक प्लेट था जिसका एरिया कितना था, ए था, और इसको पूरा पेंट कर दिया। तो सब चार्ज को क्या किया तुम, एक जगह रख दिया। बोलो भाई क्या किया दोस्त, बोल ही नहीं रहा यार। हाँ तो बताओ तो चार्ज डेंसिटी कितना जाएगा? Surface charge density, surface charge density यानी सिग्मा कितना जाएगा? क्यू बटा ए हो जाएगा ना जी। अगर मैं तुमसे पूछूं, एक काम कर, इतना दूर इस वाला एरिया में इसका एरिया कितना है बताइए, ये एरिया कितना है? अरे ये वाला एरिया कितना है? डीए, इसमें कितना चार्ज है? तो इसमें कितना चार्ज होगा बता ही चुके हैं, कितना चार्ज होगा, कितना चार्ज होगा? डी क्यू, छोटा सा एरिया में छोटा सा चार्ज, तो कैसे निकलेगा डी क्यू? तो let elemental area कितना लिया एलिमेंटल एरिया? डीए। इसीलिए चार्ज कैसे निकलेगा? एलिमेंटल चार्ज बोलो सब लोग। डी क्यू कैसे निकालोगे? कैसे निकालोगे डी क्यू? अरे कैसे निकालोगे डी क्यू? सिग्मा से मल्टीप्लाई करोगे ना जी। सिग्मा क्या है दोस्त? एरिया है, चार्ज है। कितने एरिया में? ये क्या है? चार्ज कितना एरिया में है? क्या है ना कि तुम लोग पढ़ाई लिखाई छोड़ दो, जरूरत ही नहीं है पढ़ने लिखने से, क्योंकि जब पढ़ा हुआ चीज भी नहीं पता है तुम लोगों को, सेम चीज पूरा मास में पढ़ाए हुए हैं, मोमेंट ऑफ इनर्शिया पढ़ाए हुए हैं इतना ज्यादा, और यहीं पे सबको पता नहीं चल रहा है कि क्या पढ़ा रहे हैं। सरफेस डिस्ट्रीब्यूशन मतलब कहने का ये बाबू कि हमने पूरा 10 कुलम पेंट को मान ले एरिया ले लेते हैं 2 मीटर स्क्वायर, कितना मीटर में फैला दिया? 2 मीटर में, है ना। तो सिग्मा कैसे निकालेंगे बताइए? टोटल चार्ज बटा टोटल एरिया से। तो कितना कुलम चार्ज था तुम्हारे पास? 10 कुलम। कितना एरिया में फैला दिया 10 कुलम को? 2 मीटर में। तो कितना आया? 5 कुलम पर मीटर स्क्वायर। यानी 1 मीटर स्क्वायर में कितना कुलम चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है? 5 कुलम चार्ज, है ना। अगर तुमसे पूछे कि चार्ज इन 0.25 मीटर स्क्वायर, तो 0.25 मीटर स्क्वायर में, यानी इसका एरिया मान लेते हैं 0.25 था, तो उतना में कितना चार्ज है कैसे निकालेगा? तो क्या करेगा? क्यू वैल्यू कैसे निकालेगा? कितना से मल्टीप्लाई करेगा इसको? सिग्मा निकाल लो, फिर जितना एरिया में निकालना हो उसको सिग्मा से क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो, है ना। तो भाई कुछ नहीं करना था, 0.25 और गुना 5 कितना आया? 1.25 आए। तो मतलब कि 0.25 मीटर स्क्वायर, एमएम नहीं, मीटर स्क्वायर में कितना चार्ज है? 1.25 कूलम। समझ में आया आपको? यानी पूरे चार्ज को हमने कहां फैलाया था, यानी पूरे पेंट को हमने कहां पे फैलाया था? सरफेस पे फैलाया था। कहां फैलाया था? सरफेस पे। तो जब हम किसी चार्ज को सरफेस पे फैलाते हैं, सरफेस पे रखते हैं, तो कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन होता है? बोलिए, सरफेस डिस्ट्रीब्यूशन होता है। और जब पूरे चार्ज को हम पूरे बॉडी के अंदर तक फैला देंगे, वॉल्यूम में फैला देंगे, तब कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन होगा? वॉल्यूमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन होगा, है ना। तो उसको बोलते हैं वॉल्यूमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। मैट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन, वॉल्यूमेट्रिक। तो क्या करोगे, ये मान लो पूरा स्फीयर ले लो, क्या ले लिए, ये स्फीयर ले लिए और सभी में चार्ज रख दीजिए। इसका वॉल्यूम कितना ले लें, वी। तो बताइए चार्ज पर यूनिट वॉल्यूम मतलब इकाई वॉल्यूम में चार्ज, इसी को ना सिग्मा बोलते हैं, रो बोलते हैं। और क्या पढ़ाए थे, टोटल चार्ज को भागा दो किससे, टोटल वॉल्यूम से, वही निकल जाएगा रो। अगर मैं तुमसे पूछूँ कि छोटका से इतना सा वॉल्यूम, छोटा सा वॉल्यूम ले लिया, कितना ले लिया छोटा सा वॉल्यूम, डीवी, तो इसमें कितना चार्ज है, तो लेट कर लेते हैं elemental volume dV, then elemental charge dQ बराबर कितना निकलेगा, बोलो कितना निकलेगा, रो इंटू डीवी। नहीं, अब हमें जितना वॉल्यूम में चार्ज निकालना है उसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा कि नहीं। तो जब भी कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन आएगा, चाहे लीनियर हो, चाहे सरफेस हो, चाहे वॉल्यूमेट्रिक हो, हमको पहले क्या चीज के लिए निकालना पड़ेगा, एलिमेंट के लिए निकालना पड़ेगा नहीं जी। सबसे पहला काम तो यूनिट के लिए निकालना है, यानी लेमडा निकालना ही पड़ेगा, सिग्मा निकालना ही पड़ेगा और रो निकालना ही पड़ेगा। और दूसरा क्या लेना पड़ेगा, एलिमेंट लेना पड़ेगा, फिर एलिमेंट के लिए चार्ज निकालना पड़ेगा, और तब जाकर के हम सभी के लिए निकाल पाएँगे। समझ में आ रहा है बात? अदरवाइज इज पॉसिबल नहीं है। तो जब भी कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन आएगा ना, तो हमको पहले एलिमेंटल की चर्चा करना पड़ेगा, तब पूरे बॉडी की चर्चा करेंगे, है ना। इसलिए चार्ज को हम तीन तरीके से डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, लीनियर, रॉड में या वायर में, सरफेस, प्लेट पे, शीट पे या होलो बॉडी पे, और वॉल्यूमेट्रिक यानी सॉलिड बॉडी पे, ठीक है ना। ये तीन तरीके का डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ सकते हैं। तीन तरीके का चार्ज का डेंसिटी हो जाएगा, लीनियर, सरफेस और वॉल्यूमेट्रिक, और एलिमेंटल ऐसा निकाल करके। अब हम लोग यहाँ पे इसका यूज कूलम्ब्स लॉ जैसा ही शुरू करेंगे तो कूलम्ब्स लॉ से इसका यूज करना शुरू कर देंगे, है ना, और कूलम्ब्स लॉ से ये चीजें पढ़ना शुरू कर देंगे, ठीक है ना। समझ में आ रहा है बात? तो चलिए हम लोग अब जो है ना कि नेक्स्ट क्लास में क्या शुरू करने वाले हैं, force due to charge. Charge का बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है, अब फोर्स शुरू होने वाला है चार्ज का, क्लियर है ना। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग चार्ज के कारण फोर्स कैलकुलेट करना शुरू करेंगे।